तू छोड़ दे रोना, तू जरा मुस्कुरा दे, तू छोड़ दे रोना, तू जरा मुस्कुरा दे, ना रुकना राहों में तू कदम बढ़ा दे। मुश्किलों का है जो तूफान उसको हरा दे, दिखा दे दुनिया को तू है क्या, दिखा दे दुनिया को तू है क्या, अपनी पहचान से वाकिफ करा दे। चल छोड़ दे रोना, तू जरा मुस्कुरा दे। So hello my shimmering stars, today I Shaurya Grover welcome you all to this amazing platform of N C E R T Wallah. And today we are going to start with our lecture number fourth based on the chapter Alcohol, Phenol and Ether. I hope so students आपने previous lecture बहुत ही अच्छे से कर लिया है और आपका संकल्प अभी भी कायम है। आप उसी ही मेहनत के साथ, उसी ही लगन के साथ लेक्चर को सुनते हैं, क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, जैसे कि आपने इनिशियली फर्स्ट लेक्चर में किया था। तो अगर नहीं करते हैं, वैसे एनर्जी थोड़ी डाउन हो गई है, तो फिर से एनर्जी बूस्टअप कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही सिंपल रिएक्शंस है, बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म है, अगर हम उसे ध्यान से समझेंगे तो। तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज का लेक्चर हमारे संकल्प बैच में विद लेक्चर नंबर फोर्थ। और आज के इस लेक्चर में हम Alcohol के रिस्पेक्ट में ऑलमोस्ट सभी टॉपिक कवर कर लेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम Phenol की तरफ प्रोसीड करेंगे। So students, lecture number fourth में हम क्या करने जा रहे हैं, सबसे पहले हम डिस्कस करने जा रहे हैं about the preparation of alcohol from the carbonyl compounds. Basically हमने जो प्रीवियस लेक्चर था, लेक्चर नंबर थर्ड था, उसके अंदर हमने एल्डिहाइड और कीटोन के रिस्पेक्ट में रिएक्शन भी देख ली थी, मैकेनिज्म भी देख लिया था, और कार्बोक्सिलिक एसिड के रिस्पेक्ट में हमने रिएक्शंस देख ली थी, जहां मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन भी दिया था। मैंने आपको कहा था उसका मैकेनिज्म हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में, तो वहीं से स्टार्ट करते हैं। पहले एक बार ये क्विक रिकैप दे देती हूँ भी हम कार्बोनाइल कंपाउंड किसको कहते हैं। जब कार्बन और ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड जहां हमें देखने को मिलता है, मतलब हमें कार्बोनिल ग्रुप देखने को मिलता है, this one, तो वो कंपाउंड्स कार्बोनाइल कंपाउंड्स कहलाएंगे, है ना। अब याद करो, हमने हमने जब कार्बोक्सिलिक एसिड से फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड preparation करना है, फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड preparation करना है, तो हम कैसे प्रिपेयर करते हैं, ध्यान से दे, देखना है। यहाँ पर हमने क्या लेना है, यहाँ पर हमने जो हमारा रिएक्टेंट लेना है that is going to be your carboxylic acid, है ना। अब याद करवाती हूँ आपको फिर से, हमने यहाँ पर क्या रिएजेंट लिया था, किसकी प्रेजेंस में हमने ये रिएक्शन परफॉर्म करवाई थी। अब हमें ये तो पता है भी यहाँ से हमें Alcohol मिलने वाला है, बट ऑब्वियस है हम प्रिपरेशन मेथड पढ़ रहे हैं Alcohol के रिस्पेक्ट में, तो मैम हमें पता है यहाँ से Alcohol मिलेगा, लेकिन किसकी प्रेजेंस में होता था ये, L I A L H four की प्रेजेंस में होता था। किसकी प्रेजेंस में, L I A L H four की प्रेजेंस में होता था। हाँ जी मैम। अच्छा, मैंने आपको क्या बताया था कैसे करना है इसको सॉल्व। इसका जो ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, इसको ब्रेक कर दो, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, ये O H group निकल जाएगा और इसकी जगह भी एक हाइड्रोजन आएगा।
ये एक ट्रिक बताई थी with respect to carboxylic acid भी, जब भी कार्बोक्सिलिक एसिड आ जाए तो आपने कुछ इस प्रकार से इस रिएक्शन को परफॉर्म करवाना है। याद आया सभी को? चलो अब इसको देखो यहाँ करके देखिए, आर आर के साथ कार्बन जुड़ा है, इस कार्बन पे अब दो हाइड्रोजन आ गए हैं, बिल्कुल आ गए हैं मैम। अब ये डबल बॉन्ड ब्रेक हो चुका है, सिंगल बॉन्ड रह गया और नीचे क्या आ गया है, OH आ गया है, मतलब इसके साथ क्या अटैच्ड है, OH अटैच्ड है। तो ये हमारा क्या है, this is our alcohol. ये क्या है, ये Alcohol है। बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, बिल्कुल सही। अच्छा ठीक है मैम, ये तो पता चल गया। अब आपने मैम इसमें हमें एक और रिएक्शन करवाई थी, बिल्कुल करवाई थी। मैंने कहा था अगर हमें एसिड के डेरिवेटिव्स देखने को मिले, अब ये तो कार्बोक्सिलिक एसिड है, है ना, अगर हम इस OH ग्रुप को हटा देते हैं तो इसकी जगह पे कोई और ग्रुप लगाएंगे तो that will be the derivatives. Such as मैंने एक एग्जांपल लिया था R C double bond O C L, याद आया है ना। अब ये रिएक्शन भी हमने किसकी प्रेजेंस में करवाई, L I A L H four की प्रेजेंस में करवाई। इस रिएक्शन के दौरान क्या होगा, फिर से वही कहानी है, ये डबल बॉन्ड ब्रेक करेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक हाइड्रोजन आएगा, ये Cl निकलेगा और एक हाइड्रोजन इसकी जगह भी आएगा, यानी कि यहाँ से भी मैम हमें Alcohol ही मिलने वाला है। देखिए आर आर के साथ अब कितने, आर के साथ कार्बन लगा है, कार्बन पे कितने हाइड्रोजन आ गए, दो आ गए, और ऑक्सीजन के साथ भी क्या आ गया, हाइड्रोजन आ गया। तो यहाँ से भी हमने Alcohol प्रिपेयर किया था। अब मैंने आपको एक होमवर्क भी दिया था, याद कीजिए मैंने क्या होमवर्क आपको दिया था। हमने एक केस लिया था, कौन सा केस लिया था यहाँ लिखते हैं। मैंने आपको दिया था R C double bond O O R dash, मैंने आपको ये केस दिया था और मैंने आपको बोला था इसकी भी रिएक्शन हम L I A L H four की प्रेजेंस में करवाएंगे। तो बताइए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी स्टूडेंट सेम ही होगा, ये डबल बॉन्ड ब्रेक करेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, ये ओ आर डैश ग्रुप यहाँ से निकलेगा तो एक हाइड्रोजन उसकी जगह पे भी आएगा। तो हमें यहाँ से क्या मिलने वाला है, R C H two O H ही मिलने वाला है, यानी कि यहाँ से भी हमें Alcohol ही देखने को मिलता है। Alcohol की ही प्रिपरेशन का ये भी एक मेथड है। सभी को क्लियर हुआ? तो ये तो स्टूडेंट्स हमारी जनरल रिएक्शंस हो गई भी, हमने कार्बोक्सिलिक एसिड या उसके डेरिवेटिव्स या हम कहें एसिड डेरिवेटिव से हमने कैसे Alcohol प्रिपेयर किया है ना। अब इसका मैकेनिज्म देखते हैं। देखिए मैकेनिज्म इसका अगर आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, it is for your help sake, ठीक है। ये आपको मेथड समझ आ गया तो मैकेनिज्म की कोई नीड नहीं है, but still I want you all to understand, क्योंकि कुछ भी चीज हमें यहाँ रट्टा नहीं लगाना, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है, आपने उस कॉन्सेप्ट के बेसिस पे रिएक्शन परफॉर्म करवानी होती है। अगर आपको तरीका आ जाता है किसी भी रिएक्शन में तो कैसे वो परफॉर्म होगी, आप खुद ब खुद भी उस रिएक्शन को सॉल्व कर सकते हो। सच एज अगर मान लो मैं इसका मैकेनिज्म आपको एक्सप्लेन करती हूँ, इन पेपर आप भूल जाते हो डायरेक्टली भी क्या यहाँ प्रोड्यूस होने वाला है, किस तरह से रिएक्शन होगी, तो आपको छोटे छोटे जो स्टेप्स हम वहाँ परफॉर्म करते हैं ना, भी यहाँ पर पहले बॉन्ड ब्रेक हुआ, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डिफरेंस के कारण वहां पर जो है नेगेटिव चार्ज चला गया और जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, या हम कहेंगे कहीं से हाइड्रोजन निकल गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स लेकर। तो ये छोटे छोटे जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं ना, ये हमारे एक तो जो हमारा माइंड है उसको वास्ट करते हैं। क्या ऑर्गेनिक के रिस्पेक्ट में हमारे दिमाग में ये चीज़ें आती हैं भी हमें कैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को देखना है, कैसे ऑर्गेनिक रिएक्शन के साथ डील करना है। घबराना किसी भी रिएक्शन से नहीं है, हर रिएक्शन में एक पर्टिकुलर काइंड का मैकेनिज्म फॉलो होता है जो आपको करवाया भी जा रहा है, तो बस समझना है भी किस तरह से करना है। अगर आप इसको स्किप करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगेन I am saying इसका mechanism there is no need, आप स्किप कर सकते हो, but for your benefit I would recommend भी आप उसको जरूर सॉल्व करें, एक बार इसे समझने की कोशिश करें, बहुत सिंपल है। अब क्या मैकेनिज्म है आइए मैं बताती हूँ। देखिए अगर मैं इसके मैकेनिज्म की बात करती हूँ तो हम यहाँ पर लिखने वाले हैं mechanism of preparation of alcohol from carbox from carbonyl compound. ठीक है, यहाँ पे आप लिखना चाहते हो तो हम कार्बोक्सिलिक एसिड से अब कर रहे हैं। <coughs> ओके स्टूडेंट्स, अब देखना ध्यान से, यहाँ पे ना initially we are taking a derivative. ठीक है, carboxylic acid and acid derivatives हम पढ़ रहे हैं ना, तो चलो मैं एसिड डेरिवेटिव ले लेती हूँ, R C double bond O C L का केस ले लेते हैं। ठीक है, अब ये reaction you know it occurs in the presence of L I A L H four. अब मैं आपको बता दूं, हमने ये प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, L I A L H four क्या देता है, हाइड्राइड आयन देता है, यानी कि H negative देगा, मानते हो ना। अब यहाँ पर अब देखो बहुत सिंपल सी चीज है, समझना, आराम से समझना। यहाँ पर अगर आप इसको ऑब्जर्व करो तो you know that oxygen और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, दिख रहा है, अच्छे से दिख रहा है। मुझे बताइए ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा कि कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा? आप कहोगे मैम बहुत सिंपल है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के रिस्पेक्ट में ज्यादा होती है, है ना। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, मैं हर लेक्चर में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बार बार लेकर आती हूँ, क्यों? ताकि आपके माइंड में क्लियर होता जाए, है ना, ताकि आप भी खुद ब खुद जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आए ना आपका माइंड स्ट्राइक करे, अरे ये तो हमें आता है, है ना। तो देखो यहाँ पर क्या है, मैंने बोला ऑक्सीजन और कार्बन की बात की जा रही है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस देखिए, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होने का मतलब ये है भी ऑक्सीजन के पास ये क्षमता है भी वो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच सकता है, है ना। The tendency to attract the shared pair of electrons is referred to as electronegativity. ऐसी टेंडेंसी भी हम इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच सकते हैं, उस टेंडेंसी को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहते हैं। तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है मतलब वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा। तो यहाँ पर अब क्या होगा, ये देखो ये H negative जो है ये अप्रोच करेगा, कहाँ अप्रोच करेगा, अब किस पे अप्रोच करेगा, ये नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव पे जाएगा। अब मुझे बताओ ऑक्सीजन और कार्बन में से किसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव या पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा? आपको पता है भी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो इस पे पार्शियल नेगेटिव आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स वो अपने प्रति खींच रहा है, अपनी तरफ खींच रहा है। इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज है, नेगेटिव, तो ऑक्सीजन पे भी कैसा आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा। अच्छा तो इस पे क्या चार्ज आएगा, ये क्या आएगा, इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। अब H negative मुझे खुद सोच के बताना ऑक्सीजन पे जाएगा कि कार्बन पे जाएगा, बट ऑब्वियस है ये नेगेटिव है मैम, तो ये कहाँ जाएगा, ये कार्बन पे जाएगा जो कि पॉजिटिव है। अच्छा, अब कार्बन पे जाएगा तो क्या कार्बन पांच बॉन्ड बना सकता है? नहीं बना सकता है। मतलब यहाँ पर क्या होगा, ये डबल बॉन्ड जो है ये फर्दर ब्रेक करेगा, कहाँ पर? ऑक्सीजन पर ब्रेक करेगा। अब क्यों ऑक्सीजन पे क्यों ब्रेक करा, आपका दिमाग ये भी तो कह सकता है भी मैम ऑक्सीजन पे ही क्यों ब्रेक किया, क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, उसको तो इलेक्ट्रॉन्स अपने प्रति खींचने ही है ना, तो वो तो खींच रहा है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, तो बॉन्ड कहाँ ब्रेक होगा, ऑक्सीजन पे ही ब्रेक होगा। अब क्या होने वाला है मैम ये भी समझा दो। देखो बहुत ही सिंपल सा स्टेप है, are as it is रहेगा, कार्बन एज it is रहेगा, ये सी एल भी एज it is रहेगा, समझ रहे हो। ये H negative इससे जाकर के जुड़ गया, बिल्कुल सही, ये इससे जाकर के जुड़ गया, ये नेगेटिव इस पॉजिटिव से जाकर के जुड़ गया। अब क्या होगा, ये डबल बॉन्ड ब्रेक हो गया, सिंगल बॉन्ड रह गया, ऑक्सीजन अभी भी है, लेकिन ऑक्सीजन ने अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स थे इस पाई बॉन्ड के, ये गेन कर लिए, कर लिए ना, तो कैसा चार्ज आएगा ऑक्सीजन पे? जब इलेक्ट्रॉन्स उसके प्रति चले गए, उसके पास चले गए, तो उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। मानते हो इस चीज को? <coughs> कैसा चार्ज आएगा? नेगेटिव चार्ज आएगा। इतनी चीज क्लियर हुई सभी को? इतनी चीज क्लियर हुई? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, अब ध्यान से फिर से समझने की कोशिश करते हैं यहाँ क्या होने वाला है। यहाँ बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन हम देखने वाले हैं। अब यहाँ से क्या निकलेगा, अब यहाँ से हमारा जो Cl है वो निकल जाएगा। अच्छा मैम Cl कैसे निकलेगा? देखो अब नेक्स्ट स्टेप में यही जो नेगेटिव चार्ज है ये वापस से यहाँ पे ब्रेक करेगा, और जब ये यहाँ पर ब्रेक करेगा अगेन कार्बन जो है बेसिकली वो पांच बॉन्ड नहीं बना सकता। और अगर हम कार्बन और क्लोरीन की बात करते हैं तो क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो क्लोरीन क्या करेगा, ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स है इस बॉन्ड के, ये ले करके यहाँ से रवाना हो जाएगा। जब ये यहाँ से निकलेगा तो हमारे पास अब क्या आएगा, देखिए आर आ गया, सी आ गया। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर फिर से डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पर फिर से क्या आ गया, डबल बॉन्ड आ गया, और ये हाइड्रोजन एज it is लगा है। अच्छा मैम ये तो मैम एल्डिहाइड बन गया, बिल्कुल सही, ये तो एल्डिहाइड बन गया, पर मैम हम तो Alcohol बना रहे थे ना। हाँ तो अभी रिएक्शन खत्म थोड़ी हुई है, यहाँ यहाँ पे जाकर खत्म थोड़ी हुई है रिएक्शन, अभी तो आगे रिएक्शन परफॉर्म की जाएगी। ठीक है, तो पहले इतना सभी लिखेंगे, पहले इतने स्टेप तक सभी स्टूडेंट्स नोट डाउन करेंगे ताकि अब हम हमारे नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसीड कर सके। I am very sorry. हाँ जी, सभी ने लिख लिया। चलो देखिए आगे क्या होगा। अब देखना ध्यान से, ध्यान से ऑब्जर्व करना। इस स्टेप के बाद बहुत सिंपल सी बात है, हमें पता है L I A L H four जो है बेसिकली हाइड्राइड आयन देता है, तो अगेन यहाँ पर हाइड्राइड आयन आएगा। आ गया हाइड्राइड आयन, अरे वाह ये तो फिर आ गया। अब ये क्या करेगा, कहाँ पर अटैक करेगा, फिर से वही कहानी, कार्बन और ऑक्सीजन में से ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब हाइड्रोजन पे as we know it is a negative charge over here, तो ये नेगेटिव पे जाएगा कि पॉजिटिव पे जाएगा? मैम बहुत सिंपल है, ये पॉजिटिव के पास जाएगा। अच्छा अब कार्बन फिर से पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, तो फिर से ये अब हमारा जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है वो ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाएंगे। बिल्कुल सही। देखिए यहाँ से अब हमें क्या देखने को मिलता है, अब हमें यहाँ से क्या देखने को मिलता है, आर फिर हमारे पास है कार्बन, कार्बन के ऊपर अब सिंगल बॉन्ड आ जाएगा क्योंकि डबल बॉन्ड तो ऑक्सीजन पे ब्रेक हो गया, डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर वो नेगेटिव चार्ज ले आए, ये हाइड्रोजन पहले से था और अब एक H negative यहाँ जुड़ गया, ये हाइड्रोजन यहाँ पर आकर के जुड़ गया इस तरह से। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ध्यान से सभी बच्चे ऑब्जर्व करेंगे। देखो नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास आएगा वाटर। अब हमें पता है वाटर में क्या होता है, वाटर में होता है H positive और O H negative, we know this thing. अब मुझे खुद सोचकर एक छोटी सी चीज अगर आप यहाँ ऑब्जर्व करो, खुद सोच के बताओ, अब O पे कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो इसके पास क्या O H negative जाएगा या H positive जाएगा? मैम बहुत सिंपल है, H positive कहाँ जाएगा, H positive इस O negative के पास जाएगा क्योंकि उस पर नेगेटिव है तो पॉजिटिवली चार्ज स्पीसीज जाकर के उससे अटैच हो जाएगी। क्या बनेगा यहाँ से, R C, अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड O और उस पर जाकर H जुड़ गया तो O H, और यहाँ पर इन दोनों H को अगर एक साथ लिख दे तो क्या हो जाएगा, R C H two O H। इसको ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, इसको ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, R C H two O H। ये किसकी प्रोडक्शन हो गई, ये Alcohol की प्रोडक्शन हो गई, Alcohol यहाँ से फॉर्म हो गया। तो ये था मैकेनिज्म। सभी इसको पहले नोट करेंगे, फिर मैं दोबारा से रिपीट करती हूँ ताकि हम आगे प्रोसीड करें। हाँ जी आगे चलें, चलो एक सेकेंड देखना, एक बार वापस से इस रिएक्शन पे आते हैं। मैंने ये वाली जनरल रिएक्शन ली थी, ठीक है। इसको याद करने के लिए एक शॉर्ट ट्रिक के फॉर्म में मैंने क्या कहा था, इसको ब्रेक करो, एक हाइड्रोजन यहाँ दो, एक हाइड्रोजन यहाँ दो, क्लोरीन को निकाल दो, उसकी जगह पे भी एक हाइड्रोजन दो, R C H two O H produce हो रहा है, है ना। अब वापस से यहाँ पर आ जाओ, मैकेनिज्म समझो, L I A L H four की प्रेजेंस में होता है, इसका रोल होता है एच नेगेटिव हाइड्राइड आयन देना। अब कहानी यहाँ बहुत सिंपल है, पहले स्टेप में एच नेगेटिव यहाँ अप्रोच करेगा, एच नेगेटिव कहाँ अप्रोच करेगा, <coughs> one second please, okay, H negative कहाँ पर अप्रोच करेगा, देखिए कार्बन पर अप्रोच करेगा कि ऑक्सीजन पर अप्रोच करेगा। अब हमें पता है ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के रिस्पेक्ट में ज्यादा है, है ना। इस पे आएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे partial positive charge, H negative partial positive की तरफ ही जाएगा, ऑब्वियसली नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जाएगा। अब शायद ना प्रीवियस लेक्चर में मैं ना बोलते बोलते मैंने ये बोल दिया may be positive positive attract करेगा, तो सॉरी फॉर that, ये एक शायद मिस्टेक हो गई थी, मैंने कमेंट सेक्शन में एक बच्चे का देखा था, तो I meant to say that positive और नेगेटिव अट्रैक्ट करेंगे, पॉजिटिव और पॉजिटिव रिपेल करेंगे, नेगेटिव नेगेटिव भी रिपेल करेंगे, opposite charges will attract, positive negative attract होगा, ठीक है। Same charges will show the repulsion, positive positive repulsion show करेंगे, नेगेटिव नेगेटिव रिपल्शन करेंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ देख लो, यहाँ पर L I A L H four की वजह से ये इससे जाकर के जुड़ गया, ये डबल बॉन्ड यहाँ ब्रेक कर गया। जब ये डबल बॉन्ड यहाँ ब्रेक करा, डबल बॉन्ड की जगह अब सिंगल बॉन्ड है, वो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ चले गए तो इस पर नेगेटिव चार्ज आ गया, ये हाइड्रोजन यहाँ जुड़ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये Cl जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर के यहाँ से निकल जाएगा in the form of Cl negative. और ये अब देखो, अब यहाँ पर क्या होगा, ये ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ शिफ्ट होंगे, यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, एल्डिहाइड मिल। अब नेक्स्ट स्टेप पे फिर से हाइड्राइड आयन आएगा, वो कहाँ जाएगा, कार्बन पे जाएगा क्योंकि उस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के कारण, और ये डबल बॉन्ड ऊपर ब्रेक हो जाएंगे। फिर से वही स्टेप, ये स्टेप कॉमन है। अब देखो फिर क्या होगा, वाटर आएगा, वाटर में H positive होता है, अभी H positive इस O H O negative के साथ जुड़ करके O H बना देगा, अल्कोहलिक ग्रुप बन जाएगा और ये हमारा Alcohol की फॉर्मेशन हो जाएगी। क्या सभी कोई रिएक्शन क्लियर हुई? तो ये था preparation of alcohol from carbonyl compound. अब आती है बहुत ही important reaction students, I must say ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको प्लीज स्टार मार्क करिएगा। अब समझते हैं क्या रिएक्शन है, हमें क्या यहाँ पर देखना है। तो यहाँ हमें गिवन है preparation of alcohol from Grignard reagent. Grignard reagent से हमने प्रिपेयर करना है Alcohol को। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को कहा जाता है आर एम जी एक्स, ठीक है। अब बेसिकली इसकी प्रोडक्शन कैसे होती है पहले आपको वो एक्सप्लेन करती हूँ, फिर हम इसकी रिएक्शन पे चलेंगे। आर एक्स हमारा क्या होता है, आर एक्स हमारा हेलो एल्केन होता है, ठीक है। इसको जब मैं किसी भी आ, मतलब किसी भी नहीं मैग्नीशियम मेटल के साथ बेसिकली रिएक्ट करवाती हूँ तो यहाँ पर क्या होता है, ये रिएक्शन ड्राई ईथर के प्रेजेंस में होगी। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, आपने हेलो एल्केन में भी देखी होगी। यहाँ पर क्या है, जब आर एक्स को आप एम जी के साथ रिएक्ट करवाते हो तो यहाँ पर बहुत ही अलग तरह का हमें कंपाउंड देखने को मिलता है जिसे हम आर एम जी एक्स कहते हैं। ये अलग तरह का क्यों होता है, क्योंकि इस केस में आर पे नेगेटिव चार्ज होता है पार्शियल और मैग्नीशियम पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। क्वेश्चन में वो आपसे यहाँ पर ये पूछता है भी आर और एम जी के बीच में किस प्रकार का बॉन्ड है, तो आर और एम जी के बीच में है कोवलेंट बॉन्ड। क्वेश्चन यहाँ पर वो ये पूछता है तो आर और एम जी के बीच में किस प्रकार का बॉन्ड है, कोवलेंट बॉन्ड। और एम जी और एक्स के एक्स के बीच में किस प्रकार का बॉन्ड है, तो यहाँ है आयनिक बॉन्ड। तो इस प्रकार का क्वेश्चन पूछता है। हमें आयनिक बॉन्ड से तो कोई लेना देना नहीं है, हमें लेना देना किससे है, आर और एम जी के बॉन्ड के बीच के बीच के बारे में हमें पता होना चाहिए, that is the covalent bond. अब यहाँ पर क्या हुआ, बहुत सिंपल सी चीज है, हमने ड्राई ईथर की प्रेजेंस में मैग्नीशियम को रिएक्ट करवाया हमारे आर एक्स के साथ, आर एम जी एक्स मिला, जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। क्या कहते हैं हम इसको, इसको हम बोल देते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अच्छा, अब हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की हेल्प से क्या प्रिपेयर करना है, Alcohol को प्रिपेयर करना है। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। अब मैम इसको कैसे प्रिपेयर करेंगे, किस प्रकार से प्रिपेयर करेंगे, तो यहाँ पर भी हम एल्डिहाइड और कीटोन लेंगे, उसकी रिएक्शन हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करवाएंगे और देखना Alcohol की प्रोडक्शन होगी। कैसे होगी, मैकेनिज्म पहले समझाऊंगी फिर रिएक्शन करवाऊंगी। इसका एक रीजन है क्योंकि जब आपको मैकेनिज्म आ जाएगा ना तो आप रिएक्शन बहुत जल्दी से बता पाएंगे। बहुत ईजी मैकेनिज्म है, इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म है, ध्यान से समझना। अब मैं यहाँ पर पहले इसका मैकेनिज्म से ही प्रोसीड करती हूँ।
मैंने आपको बोला मैं यहाँ पर एल्डिहाइड भी ले सकती हूँ, मैं यहाँ कीटोन भी ले सकती हूँ। Let us say let us say देखो R C double bond O H, अगर ये लेती हूँ तो एल्डिहाइड होगा। अगर इस H को हटा के एक आर ग्रुप लगा दूं तो वो हमारा कीटोन होगा। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं, एक ही बात है ना, ऐसे लिख सकती हूँ ना। यहाँ देख लो, अगर तुम्हें इसमें भी अभी नई कंफ्यूजन हो रही है तो देखो R C double bond O H is our aldehyde. किसी को अगर इसमें अभी भी कंफ्यूजन है तो ये भाई तुम्हारा एल्डिहाइड है, और अगर R C double bond O R है तो ये कीटोन है। ये क्या है, ये कीटोन है, पता चल गया। तो मैंने यही तो किया है, R C double bond O तो दोनों में कॉमन है ना। अगर आप हाइड्रोजन लगा दे तो एल्डिहाइड बन जाएगा, आर ग्रुप लगा दे तो कीटोन ग्रुप बन जाएगा। बहुत सिंपल सी कहानी है। अब हम इसको किसके साथ रिएक्ट करवाते हैं, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यानी कि आर एम जी एक्स के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं। अब हमें पता है आर एम जी एक्स में आर पे नेगेटिव चार्ज है तो मैग्नीशियम पे कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। इस पे पार्शियल नेगेटिव है, इस पे पार्शियल पॉजिटिव है। ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। डिफरेंट क्यों है, क्योंकि यूजुअली are पे पॉजिटिव होता है but R M G X में आर पे नेगेटिव चार्ज है। अब कहानी यहीं से स्टार्ट होती है। फिर से वही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस मैं आपसे पूछना चाहूंगी। कार्बन और ऑक्सीजन में से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? आप कहोगे ऑक्सीजन है। बहुत अच्छी बात। अगर ये ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा और कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। कहानी वही है। अब मुझे ना थोड़ा सा सोच के बताना, ये आर नेगेटिव कहाँ जाकर के जुड़ेगा, ये आर नेगेटिव कहाँ जाकर के जुड़ेगा? मेरा क्वेश्चन आप सभी से यही है। आप इसको are dash भी लेके चल सकते हो अगर आपको चाहिए भी। मैम जरूरी थोड़ी है ये आर और ये आर ग्रुप सेम हो, हाँ जरूरी नहीं है। आप इसको are dash ले लो अगर आपको चाहिए तो आप are dash भी ले सकते हो, ठीक है। अब देखो मैंने बोला ये are dash लगा लो या ये जो आर है लगा लो, ये कहाँ जाकर के जुड़ेगा? क्या ये कार्बन पे जाकर के जुड़ेगा या ऑक्सीजन पे जुड़ेगा? आप कहोगे मैम इस पे पॉजिटिव है, इस पे नेगेटिव है और आर पे नेगेटिव है, तो मैम are तो कार्बन से जाकर के जुड़ रहा है, या are dash ले रहे हो तो वो कार्बन पे जाकर के जुड़ रहा है, क्योंकि it is negatively charge while it is positively charge, negative positive attract करेंगे। अच्छा याद करो कार्बन पांच बॉन्ड नहीं बनाएगा ना, हाँ जी नहीं बनाएगा, तो ये जो हमारे डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन है ये ऑक्सीजन पे ब्रेक करवा दे। आप कहोगे हाँ जी मैम ये तो हम ऐसे ही करते आ रहे हैं तो करवा सकते हो, ठीक है करवा दिया। अब बताना यहाँ क्या बनेगा, ध्यान से देखना यहाँ पर क्या फॉर्म होगा। यहाँ पर हमारा क्या आएगा, आर एज it is है, आर ये एज it is लगा हुआ है, ये कार्बन एज it is है, इस पे हाइड्रोजन या जो आर ग्रुप एक्स्ट्रा लगा हुआ है ये भी एज it is है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए। यहाँ पर देखो डबल बॉन्ड से भी सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, ऑक्सीजन पर क्या चले गए, इलेक्ट्रॉन्स चले गए। ये डबल बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये ऑक्सीजन सॉरी ये डबल बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ऑक्सीजन पर चले गए, ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया, हाँ जी। अच्छा अब ये आर नेगेटिव इस कार्बन के पार्शियल पॉजिटिव से जुड़कर यहाँ पर आर जुड़ जाएगा, जुड़ जाएगा। Are dash लेकर चल रहे थे तो are dash ले लो, आर लेना तो आर ले लो, ठीक है। अब मुझे बताना, देखो यहाँ पर अगर ये इसके नेगेटिव इससे पॉजिटिव से जुड़ा तो इसका पॉजिटिव भी तो इसके नेगेटिव से जुड़ेगा। अगर ये नेगेटिव इसके पॉजिटिव से जुड़ गया तो ये भाई पॉजिटिवली चार्ज वाला इसके नेगेटिव से जुड़ जाएगा। इसको हटा दो, यहाँ क्या लगा दोगे, एम जी एक्स लगा दोगे।
इस पे कैसा चार्ज था, इस पे नेगेटिव, इस पे कैसा है, पॉजिटिव है। यही तो हुआ है, यही तो हुआ है, समझ रहे हो ना। ये वाले दोनों के बीच में बॉन्ड बन गया, तो एम जी एक्स यहाँ से जाएगा और इसके साथ ऑक्सीजन के साथ अटैच हो जाएगा। यहाँ तक किसी को मेरे हिसाब से कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारा कॉन्सेप्ट वही चल रहा है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, कम इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, कहानी वही की वही है। यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस देखो तो वहां पर नेगेटिव जाएगा जो पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव वहां जाएगा जो नेगेटिव होगा। इतना काम हो गया। अब नेक्स्ट केस में क्या होगा, अब हम इसकी रिएक्शन करवाएंगे वाटर के साथ, यानी कि वाटर में क्या प्रेजेंट होता है, बहुत सिंपल सी बात है। नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या होगा, हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, वाटर के साथ। वाटर में क्या होता है, it contains H positive, it contains O H negative, we all are aware of this, हमें पता है। और अभी हमने प्रीवियस रिएक्शन में भी कुछ ऐसा ही देखा था। अब यहाँ ना बहुत अच्छी सी चीजें आपको समझाती हूँ। देखो अब मुझे बताओ, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पॉजिटिव है, यहाँ पॉजिटिव है, यहाँ नेगेटिव है, मतलब ये H positive इसके O negative के साथ जुड़ जाएगा और ये OH नेगेटिव इसके साथ जुड़ जाएगा। तो जब ये H positive इसके साथ जुड़ जाएगा, ये M G X यहाँ से बाहर निकल जाएगा। दोबारा सुनो, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, इस पे नेगेटिव चार्ज है, इस पे नेगेटिव है, इस पे पॉजिटिव है, मतलब पार्शियल चार्जेस कर रही हूँ। तो ये H positive basically negative species की तरफ जाएगा और ये M G X यहाँ से निकल जाएगा और OH नेगेटिव के साथ जुड़ जाएगा। क्या बन जाएगा देखना, ये R as it is है, ये कार्बन एज it is है, इसके ऊपर R ले रहे थे तो ठीक है, are dash ले रहे हो तो भी ठीक है। यहाँ हाइड्रोजन लेंगे तो एल्डिहाइड वाला लिया था हमने, अगर R ले रहे थे तो कीटोन को लेकर चल रहे थे। अब ऑक्सीजन के साथ कौन आकर के जुड़ गया, हाइड्रोजन आकर के जुड़ गया। कौन आकर के जुड़ गया, हाइड्रोजन आकर के जुड़ गया। और साथ में क्या बाहर निकला, एम जी एक्स बाहर निकला। क्या बाहर निकला, एम जी एक्स बाहर निकला, जो किसके साथ कंबाइन कर रहा है, OH नेगेटिव के साथ। तो यहाँ क्या बना, M G O H X बन गया। सभी को क्लियर हुआ, सभी को ये चीज क्लियर हुई, सभी को ये चीज क्लियर हुई। तो यहाँ से भी किसकी प्रोडक्शन हो गई, यहाँ से Alcohol की प्रोडक्शन हो गई। ये क्या बन गया, ये Alcohol बन गया। ये क्या बन गया, Alcohol बन गया। अगर आप यहाँ एल्डिहाइड ले रहे थे तो यहाँ पर H आएगा, अगर यहाँ पर आप कीटोन ले रहे थे तो यहाँ पर वो R आ जाएगा जो यहाँ पर R लगा हुआ था। समझ आई? अब मैं आपको बताती हूँ डायरेक्टली ये रिएक्शन कैसे करनी है। आर एम जी एक्स अगर आपको देखने को मिलता है और आपके पास डिफरेंट केसेस आते हैं, एल्डिहाइड आ गया, कीटोन आ गया, तो प्रोडक्ट में डायरेक्टली क्या बनाना है सीधा उसको करेंगे। आपको मैकेनिज्म होपफुली समझ आ गया होगा। I am giving you a minute in order to write it down. आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और इसको लिख भी सकते हो। फटाफट करिए। अब मैं इसको आपको एक शॉर्ट ट्रिक के फॉर्म में लिखवा देती हूँ। <clears throat> चलिए अब ये इसको शॉर्ट फॉर्म में हम कर लेते हैं, ठीक है, सीधा कर लेते हैं। देखो कैसे, अगर मान लो अगर मान लो आपको केस देते हैं फॉर्मेल्डिहाइड का, किसका, फॉर्मेल्डिहाइड का, यानी कि आपको क्या गिवन है, H C H O given है। क्या गिवन है, एच सी एच ओ, जिसे क्या कहते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड कहते हैं। क्या कहते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड। मैम एक बार इसको ओपन अप करके भी लिख दो ताकि कंफ्यूजन ना हो। देखो hydrogen, carbon, double bond oxygen, hydrogen. ये क्या है, एच सी एच ओ है, जिसको फॉर्मेल्डिहाइड कहा जाता है, ठीक है। ये C double bond O H aldehyde group है, अगर यहाँ आर आर ना हो, यहाँ एच हो सिंपल, ये फॉर्मेल्डिहाइड होता है। अच्छा, अगर हम मैम इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, Grignard reagent R M G X के साथ करवा रहे हैं। किसकी रिएक्शन, फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन करवा रहे हैं। इस पे हमें पता है पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, इस पे हमें पता है पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, यही कहानी होती है, ठीक है। तो आर एम जी एक्स हम यूज कर रहे हैं और नेक्स्ट स्टेप में हम वाटर भी तो करवा रहे हैं यूज। देखो पहले स्टेप में आर एम जी एक्स ले रहे हो तो बाद में आप वाटर का भी तो इस्तेमाल कर रहे हो ना, तो ये दो चीजें देखने को मिलेंगी। और अगर फॉर्मेल्डिहाइड लिखा जाता है तो यहाँ से डायरेक्टली आपने क्या बना देना है, आपने प्राइमरी Alcohol बना देना है डायरेक्टली, बिना सोचे समझे सीधा आंसर दोगे, प्राइमरी Alcohol होगा, ठीक है, ठीक है। आप चाहे तो मैकेनिज्म गिवन है, इनको करके भी देख सकते हो, यही आएगा, ठीक है। अब मान लो अगर आपको एल्डिहाइड दे दिया जाता है, aldehyde other than aldehyde other than formaldehyde, formaldehyde को छोड़ करके कोई भी एल्डिहाइड मिल जाए, ठीक है, मतलब कि आर सी एच ओ अब मिल जाए। अब आर सी एच ओ को कैसे और लिख सकते हो, R C double bond O H, ये मिल जाए। यही तो था यहाँ पर, देखो मैंने कहा था ना, अगर आप यहाँ H ले लोगे, मतलब इनमें से कोई भी एक चीज ले सकते हो, H ले लोगे तो एल्डिहाइड ग्रुप हो जाएगा। अगर एल्डिहाइड इसको छोड़ दो, फॉर्मेल्डिहाइड के अलावा जितने भी एल्डिहाइड अगर हैं और इनकी आप रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हो, इनकी आप reaction R M G X के साथ करवा रहे हो, which is your Grignard reagent, और फिर वाटर देते हो बाद में, ठीक है। तो यहाँ से, I am really sorry, तो यहाँ से क्या मिलेगा, सेकेंडरी Alcohol मिलेगा। क्या बनेगा यहाँ से, सेकेंडरी Alcohol, यानी कि टू डिग्री Alcohol की प्रोडक्शन होगी। क्लियर हुआ सभी को इतना? हाँ जी। एक और है जो यहाँ पर लिख लेते हैं। हाँ जी, अब देखो थर्ड में क्या आता है, अगर आप कीटोन लेते हो, अगर आप कीटोन ले लेते हो और कीटोन की रिएक्शन आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यानी आर एम जी एक्स के साथ करवाते हो और वाटर के साथ करवाते हो, तो यहाँ से आपको थ्री डिग्री Alcohol मिल जाएगा या टर्शरी Alcohol मिल जाएगा। समझ आई? तो एल्डिहाइड और कीटोन में से आप क्या लेते हो तो आपको पता चल गया है। अगर आप फॉर्मेल्डिहाइड लेते हो तो प्राइमरी Alcohol होगा, फॉर्मेल्डिहाइड की जगह कोई और एल्डिहाइड ले लेते हो तो सेकेंडरी Alcohol होगा, कीटोन लेते हो तो टर्शरी Alcohol बनेगा। तो देखो बहुत सिंपल है, अब आपको इसमें कुछ भी याद नहीं करना है, very simple reaction, right? Clear हुआ सभी को? Kindly write this down students. हाँ जी, इसको लिख लीजिए, मैं आपको एक मिनट दे रही हूँ ताकि अब हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे प्रोसीड कर सकें। फटाफट से इसको नोट डाउन कर लीजिए एवरीवन। बहुत सिंपल सी मेथड ऑफ preparation, एक बार लिखोगे तो हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सॉरी।
हाँ जी, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दो मेन इंपॉर्टेंट रिएक्शंस, सिंपल है बहुत। हाइड्रेशन ऑफ एस्टर, एस्टर की हाइड्रेशन कैसे करनी है देखना, ध्यान से समझना। सबसे पहले हम एक एस्टर लेते हैं, C H three C double bond O O C H three. ये क्या है? ये एक एस्टर हमने यहाँ पर लिया है। अब हम इस एस्टर की रिएक्शन क्या करवा रहे हैं, बेसिकली इसमें हाइड्रेशन करवा रहे हैं, मतलब एडिशन ऑफ वाटर होने वाला है। यहाँ क्या होगा, एडिशन होगा वाटर का। अब ये रिएक्शन बहुत ही सिंपल है, अगर आप इसको ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो addition of water that means it is containing H positive और OH नेगेटिव आयन दोनों। इसमें क्या है, H positive भी प्रेजेंट है और इसमें OH नेगेटिव आयन भी, आपको पता है ना। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, बहुत सिंपल सी चीजें फिर से समझना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डिफरेंस पे ही सब कुछ बेस्ड है। हमें पता है कार्बन और ऑक्सीजन में से ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, कार्बन पे कैसा आएगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। इतनी कहानी क्लियर है। अब मुझे बताओ इस पार्शियल पॉजिटिव के ऊपर कौन आकर के अटैक करने वाला है, ये OH नेगेटिव ही आएगा। ये OH नेगेटिव कहाँ आएगा, इस कार्बन के पास आएगा। ये OH नेगेटिव कहाँ आएगा, इस कार्बन के पास आएगा, क्योंकि कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव है तो OH नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जाएगा। और ये जो हमारे डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स हैं ये कहाँ पर मूव करेंगे, ऑक्सीजन पर मूव करेंगे। समझ रहे हो? अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, इसी स्टेप में समझना। <coughs> नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जैसे ही ये इस पे गया, जैसे ही ये हमारा OH नेगेटिव जो है हमारे कार्बन के साथ जाकर के जुड़ा और ये हमारा बॉन्ड इधर टूटा, तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा जो ये इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आया वो वापस से इसके ऊपर ब्रेक करेगा और यहाँ से ये O C H three बाहर निकल जाएगा। ठीक है, क्या बनेगा देखो क्या होगा, C H three carbon, carbon पे OH जुड़ गया, ठीक है, और यहाँ पर हमारा यहाँ पर हमारा क्या हुआ, देखो जब कार्बन पे आपने OH जोड़ दिया, सिंपल सी बात है, कार्बन पे आपने जोड़ दिया, ये जो पाई बॉन्ड, ये जो नेगेटिव चार्ज था ये वापस से यहाँ पर आकर के जुड़ गया, तो यहाँ क्या बना, डबल बॉन्ड बना। तो इसको इन शॉर्ट ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, C H three C double bond O O H, ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, ऐसे भी तो लिखा जा सकता है। हाँ जी देखो इस प्रकार से भी तो लिखा जा सकता है। और साथ में क्या बनेगा, there is also one by product जो यहाँ ऑब्टेन होगा। ये ओ सी एच थ्री बाहर निकला, अब ये ओ सी एच थ्री इस इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के जा रहा है तो नेगेटिव चार्ज है, और ये H positive उससे जाकर के जुड़ जाएगा, क्या बना देगा, C H three O H बना देगा। तो यहाँ से हमें Alcohol तो देखने को मिलता ही है, साथ ही साथ हमें कार्बोक्सिलिक एसिड भी देखने को मिलता है। दोबारा से रिएक्शन को एक्सप्लेन करती हूँ, बहुत सिंपल सी रिएक्शन है, समझना स्टेप बाय स्टेप समझना। पहले स्टेप में मैंने क्या किया, मैंने बोला हम यहाँ वाटर ऐड कर रहे हैं, that means H positive and O H negative. तो यहाँ पे आप पहले इन पे चार्जेस लगा दो, पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव। किस बेसिस पे लगाए, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे। OH नेगेटिव कहाँ जाएगा, पॉजिटिव की तरफ जाएगा, कार्बन पे पॉजिटिव है तो OH नेगेटिव उससे जाकर के जुड़ेगा, है ना। आपको अगर कंफ्यूजन होती है ना लिख लो C H three C और उस पर OH लगा दो। अब ध्यान से देखना, ये जब मैंने इस पे ब्रेक किया तो इस पे नेगेटिव चार्ज आया था, आया था। अब नेक्स्ट स्टेप में जब इससे OH आके जुड़ गया, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, वो नेगेटिव यहाँ पर वापस आएगा और इससे डबल बॉन्ड फिर से बना लेगा। दोबारा देख लो अगर कंफ्यूजन है, ऐसे समझो ना इसको। यहाँ OH जुड़ गया, यहाँ O पे नेगेटिव था, यहाँ O C H three था, यही है ना कहानी। मैंने बोला ये नेगेटिव दोबारा से यहाँ पर आएगा और ये अपने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से लेकर के चला जाएगा। जब ये इस पे वापस आएगा तो इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड आ गया, आ गया। और ये जब अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर के जाएगा तो ये इस O C H three पे नेगेटिव चार्ज आया, वो अब नेगेटिव चार्ज किससे जुड़ जाएगा, H positive से जुड़ जाएगा। तो O C H three के साथ H जुड़ गया तो Alcohol बन गया। तो यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड और Alcohol दो हमें देखने को मिलते हैं। किस केस में, हाइड्रेशन ऑफ एस्टर के केस में देखने को मिलता है। चलें आगे, फटाफट से इसको नोट करो। ऐसे ही ईथर के साथ करके देखते हैं, ये एस्टर के साथ था। चलिए अब हम ईथर के साथ अगर करके देखते हैं तो ये भी रिएक्शन ऑलमोस्ट वैसी ही है। यहाँ पर हमारे पास क्या है, C H three O C H three, ये क्या है, ईथर है। अब ये सिंपल ईथर है, आपने ईथर की क्लासिफिकेशन भी देखी थी ना, सिमेट्रिकल वाला केस है, ठीक है। यहाँ पे भी हाइड्रेशन होना है, मतलब यहाँ पर भी H positive and O H negative both will come, right. तो अब देखो यहाँ पर क्या होने वाला है, अगर हम ना यहाँ बॉन्ड देखें, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में बॉन्ड बन रहे हैं, हमें पता है oxygen is more electronegative in comparison to carbon, है ना, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो अब क्या होगा, H positive और O H negative में से कौन अप्रोच करेगा ऑक्सीजन पे? अब ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑब्वियसली इस पे नेगेटिव चार्ज होगा, तो इसकी तरफ पॉजिटिव आएगा। अब इसकी तरफ कौन आएगा, पॉजिटिव आएगा। क्यों? क्योंकि oxygen is more electronegative. अब ये जो रिएक्शन है ना, ये dilute H two S O four की प्रेजेंस में होती है। किसकी प्रेजेंस में करवाना है इसको, dilute H two S O four की प्रेजेंस में इस रिएक्शन को परफॉर्म करवाया जाता है। अब समझना यहाँ क्या होने वाला है। पहले स्टेप में H positive जाकर के जुड़ गया, क्या बनेगा यहाँ से, C H three O, C H three तो पहले से ही था, अब यहाँ H positive आकर के जुड़ गया तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इस पे H positive आकर के जुड़ गया इस तरह से। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, बहुत सिंपल सी रिएक्शन है ये वाली। नेक्स्ट स्टेप में देखना स्टूडेंट्स क्या होने वाला है। अब ये जो हमारे इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स हैं ये यहाँ पर ब्रेक कर जाएंगे और सी एच थ्री यहाँ से निकल जाएगा। ये जब यहाँ से ब्रेक कर जाएंगे और इलेक्ट्रॉन्स इस पे आ जाएंगे तो इसका चार्ज न्यूट्रलाइज हो गया और यहाँ से क्या बन जाएगा, C H three O H बन जाएगा। ये चीज अलग हो गई ना, ये चीज अलग हो गई, इसको इलेक्ट्रॉन्स मिल गए तो पॉजिटिव के पास नेगेटिव आ गया तो न्यूट्रल हो गया ना, तो ये अलग हो गया। अब यहाँ से क्या अलग हुआ, यहाँ से ये सी एच थ्री, ये सी एच थ्री बेचारा अलग हुआ ना, ये सी एच थ्री बेचारा अलग हुआ। अब ये सी एच थ्री पे कैसा चार्ज आया, पॉजिटिव आया। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो अब O positive ले गया, ये इलेक्ट्रॉन्स तो O positive की तरफ गए, तो अब इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, इस सी एच थ्री पे पॉजिटिव आ गया, तो ये O H negative इस सी एच थ्री पॉजिटिव के साथ जुड़ जाएगा, क्या बना देगा, C H three O H बना देगा। मतलब यहाँ पर हमें दो मिथेनॉल देखने को मिलते हैं, हमें यहाँ पे प्रोडक्ट की फॉर्म में दो मिथेनॉल देखने को मिले जब हमने यहाँ पर क्या लिया, C H three O C H three लिया। बहुत सिंपल सी रिएक्शन थी, दोबारा एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, लेकिन I want उससे पहले आप इसको एक बार नोट कर लो, फटाफट से इसको नोट करो। <coughs> हाँ जी, अब ध्यान से देखना, यहाँ पर क्या मैंने बोला है, यहाँ पर हमारे पास कोई डबल बॉन्ड नहीं है, सिंपल ऑक्सीजन है और कार्बन है। तो मुझे पता है ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो नेगेटिव चार्ज होगा। अब इस पे हाइड्रेशन करवानी है, मतलब एडिशन ऑफ वाटर है, तो H positive और OH नेगेटिव में से पॉजिटिव उसके पास जाएगा, तो ये H positive oxygen पे जाकर के जुड़ेगा, तो ऐसे जुड़ेगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि हाइड्रोजन H positive charge लेके आया था। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये यहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे ताकि पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाए। जब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ शिफ्ट होंगे बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, ये C H three O H separate हो गया। यहाँ सी एच थ्री के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो इससे दूर चले गए ना, तो ये सी एच थ्री पॉजिटिव अब इस OH नेगेटिव के साथ जुड़कर C H three O H बना देगा। समझ आई? अब एक बार पिछले वाली भी देख लो ताकि कंफ्यूजन दूर हो जाए। पिछले वाली के केस में डबल बॉन्ड था तो वहां पर सारी कहानी थी, पहले OH नेगेटिव कार्बन पे आकर के जुड़ा, ये डबल बॉन्ड वहां ब्रेक हुआ, उसके बाद वो डबल बॉन्ड वापस ब्रेक हुआ और ओ सी एच थ्री यहाँ से निकला। फिर से ये ओ सी एच थ्री जो यहाँ से निकला ना, अब इस पे नेगेटिव था, ये इलेक्ट्रॉन्स लेकर के निकला तो ये H positive से जुड़ा, लेकिन यहाँ पर बेचारे के पास तो इलेक्ट्रॉन थे ही नहीं, इलेक्ट्रॉन तो ये लेकर के चला गया, तो इस पे OH नेगेटिव आकर के जुड़ा। सभी को क्लियर हो गया? इसको लिख लो। अब इसी से रिलेटेड एक और तरह की रिएक्शन है जो आप खुद भी बता सकते हो, और आप खुद ही बताओगे, मैं नहीं बताऊंगी, आप ही बताओगे, ठीक है। चलो <coughs> अब मैं फिर से क्या ले रही हूँ, ईथर का केस लेते हैं। मान लो मेरे पास है C H three O C H three. अब ना मैं इसकी रिएक्शन ना एच I के साथ करवाती हूँ तो क्या प्रोड्यूस होगा, चलो करवा ही देते हैं, ईजी हो जाएगा, कंफ्यूजन नहीं होगी। हो सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है। क्या प्रोसेस है देखो, हमें पता है इस पे H positive है, इस पे नेगेटिव है, हमें पता है ऑक्सीजन पे कैसा चार्ज होगा, नेगेटिव होगा, तो H positive उससे जाकर के जुड़ेगा। पहली कहानी H positive उससे जाकर के जुड़ेगा, क्या बनेगा मैम, फिर से वही चीज C H three O C H three, इस पे हाइड्रोजन आकर के जुड़ गया, H positive आकर के जुड़ा तो पॉजिटिव चार्ज आ गया। हाँ जी, अब नेक्स्ट स्टेप में मैम बहुत सिंपल है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये यहाँ पर ऑक्सीजन ले जाएगा और यहाँ से ये अलग हो जाएगा, क्या बना लेगा, C H three O H बना लेगा। साथ में हमें क्या मिलेगा, ये सी एच थ्री पे पॉजिटिव चार्ज आए तो ये इसके नेगेटिव के साथ जुड़ जाएगा, क्या बन जाएगा, सी एच थ्री आई बन जाएगा। तो इस तरह की रिएक्शन मेरे हिसाब से अब आप लोग बहुत अच्छे से कर सकते हो। तो देखो मैंने आपको बोला कोई भी रिएक्शन है ना, घबराया मत करो, बस समझो। यहाँ देखो सारा रोल पॉजिटिव और नेगेटिव का है, सारा रोल पॉजिटिव नेगेटिव का है, सभी इसको लिख लीजिए। और यहीं पर हमारी methods of preparation of alcohol जो टॉपिक है वो फिनिश होता है। अब हम प्रोसीड करने जा रहे हैं हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज की तरफ। I hope so आप सभी ने ये नोट कर लिया है। स्टार्ट करें, स्टार्ट करें physical properties. Okay, so now we are going to start with the physical properties of alcohol. देखो अगर मैं फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करती हूँ तो सबसे पहली फिजिकल प्रॉपर्टी जो हमने इन डिटेल में स्टडी करनी है that is with regard to boiling point. सबसे पहली कौन सी है? सबसे पहली है बॉइलिंग पॉइंट। कौन सी है? बॉइलिंग पॉइंट है। अच्छा, बॉइलिंग पॉइंट के रिस्पेक्ट में हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? देखिए बहुत सिंपल सी चीज है, जो बॉइलिंग पॉइंट होता है ना students, boiling point is directly proportional to molecular mass.
Boiling point directly proportional है मॉलिक्यूलर मास के, जिसका मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। ये चीज़ आपको ना ऑर्डर, मतलब मान लो आपको वो कहता है ऑर्डर डिटरमाइन करो, तो आपने इसके बेसिस पे डायरेक्ट डिटरमाइन करना है, जिसका मॉलिक्यूलर मास ज़्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। अब मान लो कोई ऐसा केस आ जाए जहाँ पे मॉलिक्यूलर मास सेम है, तो आप वहाँ बॉइलिंग पॉइंट कैसे बताओगे? अच्छा, आ, एक ना ऑर्डर है जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, <coughs> that is with respect to alcohol, ether और हमारा अगर हम बात करते हैं हाइड्रोकार्बन एल्केन का, उनके रिस्पेक्ट में है। तो ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट आप यहाँ लिख लीजिएगा, order of order of boiling point, order of ये पूछा जाता है इसीलिए मैं इसको सेपरेटली लिखवा रही हूँ। ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट जो है, Alcohol का जो है बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा, उसके बाद हमारा आता है ईथर का, और लास्ट में आता है एल्केन का। किसका? एल्केन का, हाइड्रोकार्बन का। तो पहला Alcohol का सबसे ज्यादा, then is your ether and at last is your alkane. इसका क्या रीजन है, इसका क्या रीजन है वो भी मैं समझाती हूँ। Alcohol के केस में क्या होता है, Alcohol के केस में होती है intermolecular intermolecular hydrogen bonding. क्या होती है Alcohol के केस में? इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। ईथर की बात करते हैं तो यहाँ पर there is no no intermolecular hydrogen bonding, no intermolecular hydrogen bonding, but it is polar, but it is polar. यहाँ पोल्स जरूर होते हैं लेकिन यहाँ इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं देखने को मिलता है, जबकि Alcohol के अंदर हमें देखने को जब मिलता है, जबकि Alcohol के अंदर हमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिलती है। वाइल अगर मैं एल्केन की बात करती हूँ तो it is non polar in nature, तो ये क्या है, नॉन पोलर है, ठीक है। इस वजह से ये हमारा ऑर्डर जो है हमें बॉइलिंग पॉइंट का देखने को मिलता है, ठीक है। ये हमें क्या देखने को मिलता है, ऑर्डर देखने को मिलता है। अब आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हो, जो मैंने यहाँ बोला ना भी इसका ज्यादा होता है, आप कैसे बता सकते हो भी इसका ज्यादा होता है, मैं वो एक्सप्लेन करती हूँ। देखो हमें पता है हमारा Alcohol क्या है, आर ओ एच, यही Alcohol होता है। मान लो एक और मैंने यहाँ पे मॉलिक्यूल ले लिया, ये भी मेरा क्या है, आर ओ एच, ये भी क्या है, Alcohol है। तो देखो अब यहाँ पर इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है, आपके एक मॉलिक्यूल का मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, अब ये क्या है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ज्यादा है, ये क्या है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। जब दूसरे मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड शो करे तो उसे क्या कहते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। कौन से वाला, वो भी इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। क्लियर हुआ सभी को? जब हमारा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम एक मॉलिक्यूल का दूसरे मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ बॉन्ड शो करे। अब यहाँ पर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के अंदर, मतलब यूजुअली हम हाइड्रोजन बॉन्ड किनके बीच में देखने को मिलता है, जो हाइड्रोजन बॉन्ड की हम बात कर रहे हैं उसमें जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है ना, वो ज्यादातर ऑक्सीजन होता है, फ्लोरीन होता है, नहीं तो नाइट्रोजन होता है। इन्हीं के साथ देखने को मिलेगा, आप बाकियों के साथ नहीं देखते, इन्हीं के साथ देखने को मिलता है। ठीक है, क्लियर हुआ? क्लियर हुआ। तो Alcohol के केस में ये एच बॉन्ड हमें देखने को मिलता है, जिस वजह से इसका हम कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। अब आपको कहें मैम ईथर में ऐसा क्यों नहीं है? देखो ईथर को अगर आप ऐसे लिखो, ईथर मान लो C H three O C H three, तो यहाँ पर मुझे खुद सोचकर बताओ क्या इसके पास, क्या इस ऑक्सीजन के साथ, देखो एक चीज ध्यान रखना, दोनों केसेस में, दोनों मॉलिक्यूल्स में यहाँ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ हाइड्रोजन है, दूसरे में भी यही है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के साथ हाइड्रोजन है, लेकिन हाइड्रोजन बॉन्ड कैसे बनेगा? एक का इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम दूसरे के हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड शो कर रहा है, तो यहाँ पर भी ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन तो होना चाहिए था ना, यहाँ नहीं है। There is no hydrogen over here, no hydrogen, तो यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी नहीं होगी, नो एच बॉन्डिंग, यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी एग्जिस्ट नहीं करेगी। ठीक है, तो यहाँ पर नहीं होगी, जबकि इस केस के अंदर Alcohol के केस में होती है। ऐसे ही अगर आप Phenol का केस लेते हो तो Phenol के केस में भी हमें एच बॉन्डिंग देखने को मिलती है। क्लियर हुआ सभी को? <coughs> इसको नोट करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो। तो ये पहली फिजिकल प्रॉपर्टी है। अब मैं NCERT से ना इसकी लाइन लेकर आई थी, let me open it first for you all. अगर हम साथ साथ रीड करते चलेंगे NCERT का कॉन्सेप्ट तो ईजी हो जाएगा, है ना। अभी हमारा NCERT का है पॉइंट, इसको भी रीड कर लेते हैं, क्या पॉइंट है NCERT से, आइए देखिए। सबसे पहली चीज तो स्टूडेंट यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट क्या कहता है, boiling point of alcohol and phenol increase with increase in the number of carbon atoms. एक चीज मैं आपको और बता दूं, Phenol का भी बता ही देती हूँ, कई बच्चे कहेंगे मैम Phenol में भी दिखा दो ना कैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। देखो जैसे ये है मान लो, ये है मान लो, इस पे लगा है O H, this is our phenol ना। अगर मैं इसको थोड़ा ओपन अप करके रख दूं, मैं यहाँ पे इसको ऐसे दिखा देती हूँ, हाइड्रोजन है ना। अब मान लो एक और Phenol ले लेते हैं, ऐसे है ना। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये देखो इसका हाइड्रोजन और इसका ऑक्सीजन क्या बॉन्ड शो कर रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया सभी को अच्छे से? अब देखो यहाँ रीड करते हैं, यहाँ ध्यान से देखेंगे सभी। Okay, the boiling point of alcohol and phenol increases with increase in the number of carbon atoms. ठीक है, Alcohol में वो क्या कहता है, देखो increase in increase in number of carbon atom का मतलब वो डायरेक्टली किस पे डिपेंड कर रहा है, उसके मॉलिक्यूलर वेट पे डिपेंड कर रहा है। दूसरी चीज, in alcohol the boiling point decreases with increase of branching. अब हमने ये ना उसमें भी पढ़ा था आ, हमारे हेलो एल्केन में भी, जहां पर भी आपका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ना, boiling point is inversely proportional to branching. जहां पर भी भाई ब्रांचिंग आ गई ना, वहां बॉइलिंग पॉइंट में फर्क आ जाएगा। जहां ब्रांचिंग है वहां बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। तो वही लिखा है Alcohol में बॉइलिंग पॉइंट क्या करता है, डिक्रीज कर जाता है विद इंक्रीज इन ब्रांचिंग। ठीक है जी। अब आगे देखिए, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, इथेनॉल एंड प्रोपेन। अब इथेनॉल मतलब आप किसकी बात कर रहे हो, आप Alcohol की बात कर रहे हो। किसकी बात कर रहे हो, Alcohol की। अच्छा, प्रोपेन किसकी बात कर रहे हो आप, एल्केन की बात कर रहे हो, है ना।
Are comparable molecular mass, इनका ना ऑलमोस्ट कंपेरेबल मॉलिक्यूलर मास है दोनों का। देखो अगर इनका आप मॉलिक्यूलर मास निकालो सेम है, but their boiling point differ. कैसे डिफर अभी आपको बताया था, क्या बताया था ऑर्डर, ऑर्डर में मैंने आपको बताया था भी Alcohol का सबसे ज्यादा, फिर ईथर का होगा और फिर एल्केन का होगा। यही बताया था ना, यही बताया था ना। अभी एल्केन नॉन पोलर होते हैं लेकिन Alcohol में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है जिसके कारण उनका ज्यादा होता है। तो boiling point of methoxymethane is intermediate of the two boiling points. मतलब अब देखो मिथॉक्सीमिथेन मतलब ईथर की बात हो रही है, वो कहता है इन दोनों के बीच किसका बॉइलिंग है, ईथर का है। तो यही ऑर्डर है ना NCERT में, इसकी आपको वैल्यूज भी गिवन है तो आप उस वैल्यूज से भी चेक कर सकते हो भी सबसे ज्यादा किसका होगा, इथेनॉल का, उसके बाद किसका होगा, मिथॉक्सीमिथेन का, उसके बाद किसका होगा, प्रोपेन का होगा। समझ रहे हो, सबसे ज्यादा Alcohol का, फिर ईथर का, फिर किसका, फिर एल्केन का होगा। इसको फटाफट से NCERT में अंडरलाइन कर लो, जो मैंने पॉइंट्स लिखवाए हैं उसको साथ में लिख लीजिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ। <coughs> चले चलिए अब अगली जो हमारी आती है फिजिकल प्रॉपर्टी, उसको हम कहते हैं सॉल्युबिलिटी। क्या कहते हैं? सेकंड फिजिकल प्रॉपर्टी जो हमारी आती है उसे कहा जाता है सॉल्युबिलिटी। भी कौन किसमें कितना सॉल्युबल होगा। तो अब देखो Alcohol और Phenol जैसे कि उनके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग वो शो करते हैं, तो वाटर के अंदर भी तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है, तो वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड शो करते हैं, यानी कि वो वाटर में क्या होते हैं, वो सॉल्युबल होते हैं। बहुत सिंपल सी बात है। तो alcohol and phenol, alcohol and phenol alcohol and phenol shows H bonding, hydrogen bonding, and so is soluble in water, and so is soluble in water. एक एग्जाम्पल अगर आप लेना चाहते हो तो आप देख सकते हो, जैसे मान लो हमारे पास Alcohol है, है ना, और हमारे पास वाटर है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम इसके हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड शो कर रहा है, which is your H bonding, is which bonding, which is your H bonding, इस प्रकार से, ठीक है। तो यहाँ पर H bonding होने के कारण हम ये कह सकते हैं भी Alcohol एंड Phenol जो है वो वाटर मॉलिक्यूल के अंदर सॉल्युबल हो जाते हैं। अब यहाँ ना एक बहुत ही छोटी सी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, जिसपे बेस्ड शायद क्वेश्चन भी आपसे पूछ ले, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेगा। तो Alcohol के केस में हमारे पास क्या होता है, Alcohol को हम लिखते हैं आर ओ एच, Alcohol को हम क्या लिखते हैं मैम, इसको हम आर ओ एच लिखते हैं, बिल्कुल सही लिखते हैं। यहाँ पर आर ग्रुप और ओ एच ग्रुप का मतलब क्या है, देखो मैंने बोला इसका, देखो अब इसका ओ एच ग्रुप जो है बेसिकली वो हाइड्रोजन बॉन्ड शो कर रहा है ना वाटर के साथ, मतलब ये क्या है, ये हाइड्रोफिलिक पार्ट है, मतलब ये वाटर में सॉल्युबल है क्योंकि ये वाटर मॉलिक्यूल के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा है, तो ये क्या है, ये हाइड्रोफिलिक पार्ट है।
ये कैसा पार्ट है? ये हाइड्रोफिलिक पार्ट है। अच्छा, हाइड्रोफिलिक पार्ट क्या होता है मैम? हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, फिलिक का मतलब होता है लविंग, फिलिक का मतलब क्या होता है? लविंग, मतलब ये वाटर लविंग पार्ट है, ठीक है। अच्छा, अगर ये हाइड्रोफिलिक पार्ट है तो देखो आर का क्या रोल है? आर का तो कोई रोल नहीं है ना, आर तो कोई बॉन्ड नहीं दिखा रहा ना, तो ये कैसा है? ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है। ये कैसा है? हाइड्रोफोबिक पार्ट है। क्या आर ग्रुप इसके अंदर घुल गया? बेसिकली देखा जाए alcohol is soluble no doubt, but basically bonding किनके बीच में हो रही है? इसके OH के बीच में और इसके हाइड्रोजन के साथ हो रही है ना, आर का नहीं रोल ना, तो ये हाइड्रोफोबिक पार्ट है, हाइड्रोफोबिक पार्ट है। अब हाइड्रोफोबिक क्या होता है? हाइड्रो होता है वाटर और फोबिक क्या होता है मैम? डर, मतलब रिपेल, वाटर रिपेलिंग बेसिकली यही मतलब हुआ। मतलब रिपेल नहीं कह सकते, हेट लिख लो, that will be good word for this. Water hating, phobic का मतलब हेट हो गया, फिलिक का मतलब लविंग हो गया। अब यहां से देखना क्या होगा, मतलब कि OH ग्रुप जो कि हाइड्रोफिलिक है, जो कि इसमें सॉल्युबल है, इसकी वजह से इसकी स्टेबिलिटी क्या होती है? बढ़ती है। OH ग्रुप की वजह से इसकी स्टेबिलिटी क्या होती है? बढ़ती है। क्यों? क्योंकि वो उसके अंदर घुल सकता है, घुल सकता है तो उसकी सॉरी <clears throat> घुल सकता है तो सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, not stability, solubility बढ़ती है। अब सॉल्युबिलिटी की बात करें ना, घुलना, तो उसके अंदर उसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। जितना ज्यादा OH ग्रुप होंगे उतना ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, उतना ज्यादा सॉल्युबल होगा। जितने ज्यादा OH ग्रुप होंगे उतनी ज्यादा हमारी क्या होगी, उतनी ज्यादा उनके बीच में बॉन्डिंग होगी, because it is hydrophilic, water attractive है ना, वाटर की तरफ अट्रैक्शन शो करेगा, उतनी ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग, उतनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी। अब आर ग्रुप जितना ज्यादा होगा उतनी क्या सॉल्युबिलिटी होगी? नहीं, आर ग्रुप are group का कोई रोल ही नहीं, आर ग्रुप तो बॉन्ड नहीं बना रहा है ना, तो आर ग्रुप जितना ज्यादा होगा उतनी सॉल्युबिलिटी कम होगी, क्योंकि it is hydrophobic, वो हेट करता है। तो जितना ज्यादा इसको बढ़ा दोगे उतनी सॉल्युबिलिटी घट जाएगी, उतनी सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी? घट जाएगी। जितना OH बढ़ा दोगे उतनी सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी, जितना R बढ़ा दोगे उतनी सॉल्युबिलिटी घट जाएगी। बहुत सिंपल सी चीज है, बहुत सिंपल सी चीज है, क्लियर हो गया है ना। अब ना यहाँ से आप एक कंक्लूजन निकाल सकते हो। क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं हम? हम ये कंक्लूजन बेसिकली इधर से सॉल्युबिलिटी के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, सॉल्युबिलिटी के रिस्पेक्ट में हम निकालते हैं भी सॉल्युबिलिटी जो होती है स्टूडेंट्स वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है नंबर ऑफ OH ग्रुप के। क्यों? क्योंकि OH ग्रुप का मतलब हाइड्रोफिलिक पार्ट है ना, मतलब वो H bonding दिखाएगा। जितने ज्यादा OH ग्रुप उतनी अच्छी H bonding, उतनी ज्यादा वो सॉल्युबल होगा, ठीक है। और solubility is inversely proportional to number of R group. जितना ज्यादा आप आर ग्रुप बढ़ा दोगे, आर बढ़ा दोगे, उतनी सॉल्युबिलिटी घटती जाएगी, है ना। तो ये ऑर्डर आपने यहाँ पर याद रखना है, इस पे बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। क्लियर है? क्लियर है? इसको लिख लो, इसको फटाफट से लिख लो, अगले पेज पे करते हैं इसको, इसको लिख लीजिए पहले। वीडियो को पॉज करके पहले एक बार इसको नोट कर लो। अच्छा, अब एक सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर भी है, वो भी लिख लेना।
Order of solubility, क्या ऑर्डर है सॉल्युबिलिटी का, किसकी सबसे ज़्यादा सॉल्युबिलिटी होगी जहां पर OH ग्रुप ज़्यादा है। और Alcohol की मैं बता दूं सबसे ज़्यादा सॉल्युबिलिटी होती है, सबसे ज़्यादा सॉल्युबिलिटी है। उसके बाद किसकी सॉल्युबिलिटी होती है, उसके बाद एल्डिहाइड और कीटोन की होती है। किसकी होती है, एल्डिहाइड की होती है, एल्डिहाइड की होती है या कीटोन की होती है। अच्छा मैम उसके बाद किसकी होगी सॉल्युबिलिटी, मतलब सबसे ज़्यादा alcohol, then comes aldehyde ketone and then comes ether और फिर हाइड्रोकार्बन। जैसे हमने बॉइलिंग पॉइंट में किया था बस वैसे वैसे किया। यहाँ पर आपको मैंने एल्डिहाइड और कीटोन का भी ऑर्डर साथ ही बता दिया है, ठीक है। यहाँ पर आपके जो एल्केन है, हाइड्रोकार्बन है, उसकी बात है। तो ये हमारा सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर रहेगा जो आपने ध्यान रखना है। सेम is आपका बॉइलिंग पॉइंट का है, तो आपको घबराने की तो ज़रूरत ही नहीं है इसमें, है ना। तो यहीं पर स्टूडेंट्स हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज एंड होती हैं। एक बार इसको भी हम NCERT से देख लेते हैं जो अभी हमने पढ़ा है सॉल्युबिलिटी वाला, ताकि हमें क्लियर हो जाएगा, है ना। देखो ये भी आपकी NCERT की लाइन है, देखिए रीड करते हैं। NCERT में क्या लिखा है, NCERT ने लिखा है solubility of alcohol in phenol in phenol in water is due to their ability to form hydrogen bond. क्यों ये सॉल्युबल होते हैं, क्योंकि ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं वाटर मॉलिक्यूल के साथ, ठीक है। एज शोन मैंने अभी आपको दिखाई दिया था। तो solubility decreases with increase in size of alkyl और एराइल ग्रुप्स। वही बात आर ग्रुप्स की बात की गई है, आर ग्रुप्स की बात की गई है यहाँ पर, ठीक है। सेव मतलब जितने ज्यादा आर ग्रुप बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी क्या कर जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। क्यों? क्योंकि सॉल्युबिलिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। Several of the lower molecular mass alcohols are miscible with water in all the proportions, ठीक है। तो बस आपने ऑर्डर ध्यान रखना है, आपने ये ध्यान रखना है डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शन है, OH ग्रुप्स के, जितने ज्यादा OH ग्रुप्स उतनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, आर ग्रुप्स के। क्लियर हुआ सभी को? तो यहीं पर हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज एंड होती हैं। Now we are going to proceed with the chemical properties. अब मैं आपको बताती हूँ, बहुत ही अच्छी बात है, Alcohol जो होता है ना वो दो तरीके से काम करता है। Alcohol इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम भी करता है और न्यूक्लियोफाइल की तरह भी काम करता है, ठीक है। तो ये इसकी खास बात है, आपसे पेपर में पूछेगा, they will give you the question भी Alcohol किसकी तरह बिहेव करेगा। ए ऑप्शन होगा इलेक्ट्रोफाइल, बी होगा न्यूक्लियोफाइल, थ्री होगा बोथ एंड डी होगा नन ऑफ देम। तो इसका आंसर है बोथ, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल दोनों की तरह Alcohol का काम करता है। तो आप लिखोगे alcohol behaves as alcohol behaves as both as both electrophile as both electrophile and nucleophile. Electrophile और न्यूक्लियोफाइल दोनों की तरह काम कर सकता है, दोनों की तरह काम कर सकता है। इलेक्ट्रोफाइल मैं आप सभी को कितनी बार बता चुकी हूँ, इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन, फाइल का मतलब क्या होता है? लविंग, मतलब जो इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज है, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज वो होगी जो नेगेटिव के प्रति अट्रैक्शन शो करेगी। अब नेगेटिव के प्रति अट्रैक्शन कौन शो करेगा? जो पॉजिटिव है। हाँ, न्यूट्रल भी होते हैं इलेक्ट्रोफाइल, मेरे को ये समझाना भी उसको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। तो कहने का मतलब ये है, इलेक्ट्रोफाइल मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग, जो नेगेटिव के प्रति अफेक्शन शो करेगा। अब नेगेटिव के प्रति जो अफेक्शन शो करेगा उसके ऊपर खुद पे पॉजिटिव चार्ज है, मतलब ई पे कैसे चार्ज है? पॉजिटिव। तो इस तरह से इसकी रिप्रेजेंटेशन है किसकी? इलेक्ट्रोफाइल की, ठीक है। ऐसे न्यूक्लियोफाइल के बारे में पूछूं तो न्यूक्लियो का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव, और फाइल का मतलब क्या होता है? लविंग, मतलब जो पॉजिटिव के प्रति अफेक्शन शो करे। पॉजिटिव के प्रति अफेक्शन शो कौन करेगा? जिसके ऊपर खुद पर कैसा चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है। मतलब न्यूक्लियोफाइल को अगर मैंने लिखना हो तो एन you negative लिखूंगी, एन you negative लिखूंगी। बच्चे इसी में ही गलती कर जाते हैं, न्यूक्लियोफाइल सोचते हैं, वो बोलते हैं न्यूक्लियोफाइल मतलब पॉजिटिव की तरफ, तो उस पर पॉजिटिव चार्ज लगा देते हैं। ऐसा नहीं है, इलेक्ट्रोफाइल से उनको लगता है इस पे नेगेटिव चार्ज आएगा। समझ आई ना कहानी? इलेक्ट्रोफाइल का मतलब इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रॉन, फाइल मतलब लविंग, नेगेटिव के प्रति कौन लव शो करेगा? जिसके ऊपर खुद पर पॉजिटिव चार्ज है। ऐसे ही ऑपोजिट न्यूक्लियोफाइल का हो जाएगा। अब देखना वो कब कैसे किस तरह बिहेव करेगा, हमने यहाँ पर ये देखना है। पहली पहला केस देते हैं, alcohol as nucleophile. Alcohol nucleophile की तरह कब काम करेगा, कैसे काम करेगा, इसको समझना होगा अब हमें। Alcohol as what? Alcohol as nucleophile. Nucleophile again I am explaining you, ऐसी स्पीशीज जो पॉजिटिव की तरफ अफेक्शन शो करे, मतलब उसके पॉजिटिव की तरफ शो करेगी तो उस पर कैसा चार्ज होगा? नेगेटिव होगा। अब इसका एग्जाम्पल एक्सप्लेन करने के लिए हमने पहले क्या लेना है? Alcohol लेना है। Alcohol को हम क्या कहते हैं? आर ओ एच कहते हैं। क्या कहते हैं Alcohol को? आर ओ एच कहते हैं। अब देखना इस स्टेप में ना, पहले स्टेप में न्यूक्लियोफाइल की तरह कैसे, मतलब किस तरह से न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। अब ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, मतलब न्यूक्लियस लविंग, मतलब देखना अब न्यूक्लियस लविंग है मतलब पॉजिटिव के प्रति अफेक्शन, खुद पर कैसे नेगेटिव चार्ज है, मतलब न्यूक्लियोफाइल एक तरह से इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हुआ, क्योंकि ये पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, मतलब इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज हुआ है ना। अच्छा, इधर इलेक्ट्रोफाइल की बात करूँ तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, इस बेचारे को इलेक्ट्रॉन चाहिए तभी तो ये इलेक्ट्रॉन के प्रति अफेक्शन शो कर रहा है, तभी तो इलेक्ट्रॉन के प्रति लव शो कर रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कम ही है यहाँ पे, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, मतलब इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है। मतलब यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं, हम कह रहे हैं Alcohol न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है, इसके पास इलेक्ट्रॉन्स है, ये क्या कर सकता है? ये इलेक्ट्रॉन दे सकता है। अब ये इलेक्ट्रॉन किसको देगा? जिसको चाहिए। किसको चाहिए? इलेक्ट्रोफाइल को चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। ये न्यूक्लियोफाइल की तरह जब काम करेगा तो इलेक्ट्रॉन देगा। अब मान लो यहाँ पर मैं क्या लेके आती हूँ, एक इलेक्ट्रोफाइल ले आती हूँ, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोफाइल ले आई, ये क्या ले आई मैं यहाँ से एक इलेक्ट्रोफाइल ले आई। अब देखना देखना यहाँ हमें पता है ऑक्सीजन पे क्या होता है, lone pair of electrons. Oxygen, अब ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है तो इलेक्ट्रॉन दे सकता है ना, ये इलेक्ट्रॉन दे सकता है, और मोर ओवर ये पॉजिटिव की तरफ अफेक्टेड है तो पॉजिटिव की तरफ जाएगा, मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स किसको देगा, इसको देगा, इसको देगा। तो यहाँ पर ये हमारा क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। देखो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज ऐसे दिख रहा है ना, ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। तो न्यूक्लियोफाइल ने क्या किया, इलेक्ट्रोफाइल को क्या दिया, इलेक्ट्रॉन्स दिए। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल वो होता है जो खुद कैसा है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, जो कैसा है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज। अब यहाँ से क्या मिलने वाला है, बहुत सिंपल सी बात है। यहाँ अगर आप देखोगे तो ये आर है। अब ये देखना ऑक्सीजन ने क्या किया, कार्बन के साथ क्या किया, यहाँ पर बॉन्ड बनाया, कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया, नो डाउट। जब कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा और यहाँ हाइड्रोजन भी तो लगा हुआ है, यहाँ हाइड्रोजन अभी भी लगा हुआ है, है ना। और ऑक्सीजन पे एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो अभी भी बाकी है, ये वाले बाकी है ना। अब देखना नेक्स्ट स्टेप में बहुत सिंपल सी कहानी है, क्या होने वाला है। यहाँ से H positive क्या करेगा, ये बॉन्ड ब्रेक करेगा और यहाँ से निकल जाएगा। ये बॉन्ड जब ब्रेक करेगा तो इसको इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो यहाँ से क्या आएगा, आर ओ सी आ जाएगा और यहाँ से H positive जो है वो लिबरेट हो जाएगा। इस तरह से हो जाएगा, H positive यहाँ से लिबरेट हो जाएगा। तो कहने का मतलब है इसको नहीं देखो क्या बना है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। हमारा लेना देना यहाँ भी Alcohol न्यूक्लियोफाइल की तरह कब काम कर रहा है, इस तरह काम कर रहा है जब वो डोनेट कर सकता है अपने इलेक्ट्रॉन्स, तब वो न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है। अब हमें जो यहाँ चीज कंक्लूड करनी है इसको, इस रिएक्शन में से हमें जिस चीज का कंक्लूजन देखना है ताकि हम क्वेश्चन सॉल्व कर सके। जब हम केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे ना इन डिटेल में, आगे रिएक्शंस पढ़ेंगे, ये तो अभी बेसिक बता रही हूँ, जब रिएक्शंस पढ़ेंगे तो क्या कंक्लूजन है। आप यहाँ अगर देखो तो क्या हो रहा है, यहाँ से H positive निकल रहा है, ये इसको इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे करके जा रहा है, है ना। तो यहाँ O H के बीच का बॉन्ड टूटा ना, Alcohol के केस में O H के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है ना, basically at last O H bond break हो रहा है। तो जब भी Alcohol एज न्यूक्लियोफाइल काम करेगा then oxygen hydrogen bond is broken. जब भी हमें Alcohol एज अ न्यूक्लियोफाइल देखने को मिलेगा तो हमने एक कंक्लूजन यहां से निकाल ली भी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड जो है वो क्या हो जाएगा, वो ब्रेक कर जाएगा। सभी को क्लियर हुआ? तो ये तो हो गया जब Alcohol एज अ न्यूक्लियोफाइल काम करेगा। अब अगर मैं बोलती हूँ Alcohol एज अ इलेक्ट्रोफाइल काम करे फिर क्या होगा? <coughs> अगर हम बोलते हैं Alcohol एज इलेक्ट्रोफाइल होगा तो क्या होगा, देखो कार जो Alcohol है ना ये सीधा सीधा इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम नहीं करता, ये इनडायरेक्ट वे से इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है। कैसे इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है, फिर से वही कहानी। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है पहले आप इस चीज को देखिएगा। इलेक्ट्रोफाइल की बात करें, इलेक्ट्रोफाइल होता है इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशीज, यानी कि खुद के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तभी इलेक्ट्रॉन के प्रति अफेक्शन है, मतलब खुद कैसा है, अब ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज की तरह काम करेगा। कौन काम करेगा, Alcohol. किसकी तरह काम करेगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट की तरह काम करेगा। अच्छा, एक एक जनरल एग्जांपल लेकर चलते हैं इस प्रोसेस को समझने के लिए भी। मान लो मैं आपको दे देती हूँ आर R C H two O H, ये मेरा क्या है, Alcohol है। ये क्या है, Alcohol है। अब ये किसकी तरह काम कर रहा है, अब ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है। किसकी तरह काम करेगा, इलेक्ट्रोफाइल की तरह। ठीक है मैम, अगर ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेगा मतलब इसको इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। अब मान लो यहाँ पर कोई आ जाता है H positive, अब ये क्या है, ये है न्यूक्लियोफाइल। <clears throat> ये क्या होगा बेसिकली, आप देखिए यहाँ पर अब हमारा जो सॉरी वन सेकेंड, हाँ जी, अब एक बार ध्यान से देखो, इलेक्ट्रोफाइल वो होगा, हम अब ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है। इलेक्ट्रोफाइल का मतलब इलेक्ट्रॉन के प्रति अफेक्शन, इलेक्ट्रॉन के प्रति अफेक्शन आएगा। तो यहाँ पर एक बार, this is not your nucleophile, I am just giving you certain example. अभी बताऊंगी कैसे यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल का क्या सिस्टम है वो भी बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ मैंने बोला ये इलेक्ट्रोफाइल की तरफ काम कर रहा है, मतलब इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अब ये इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज है। तो ध्यान से अगर आप इस चीज को समझोगे, पहले केस में क्या होगा, हमें पता है, हमें पता है यहाँ पर ना, अब इसको देखो यहाँ पे हमें पता है ऑक्सीजन पे क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। We are aware of this fact, है ना, हमें इस चीज के बारे में पता है। अभी इलेक्ट्रोफाइल जनरेट नहीं हुआ है, ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट नहीं हुआ, ये बिहेव करेगा इसकी तरह। It will, यहाँ लिख लीजिएगा चाहे, it will it will behave like an, मैं इसको इरेज करके दोबारा लिखती हूँ इस लाइन को, it will behave as an electrophile. देखो अभी मैं आपको दिखाती हूँ इलेक्ट्रोफाइल कैसे बनेगा, हम उस चीज को देखेंगे और फिर कैसे न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करेगा वो देखेंगे। तो मैंने एक बार H positive लिया, H positive क्या करेगा, H positive यहाँ पर आएगा, इसके साथ जुड़ जाएगा। जब H positive यहाँ पर आकर इससे जुड़ गया तो क्या बनेगा, R C H two O H two positive. क्या बन गया, R C H two O H two positive. एक हाइड्रोजन जुड़ गया, इस पे पॉजिटिव चार्ज था तो उस पर भी कैसा चार्ज आया, पॉजिटिव आया। अब इलेक्ट्रोफाइल की एक आइडेंटिटी होती है, इलेक्ट्रोफाइल की एक आइडेंटिटी होती है, अभी ई के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है, ई के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, मतलब यहाँ से हमने क्या बना लिया, हमने यहाँ से इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कर दिया। ये क्या आ गया, इलेक्ट्रोफाइल आ गया। अब ये देखो, alcohol is behaving like a electrophile. अब जब ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है तो इसके ऊपर कौन आएगा, अब न्यूक्लियोफाइल आएगा। जैसे हमने न्यूक्लियोफाइल वाला केस देखा, वहां इलेक्ट्रोफाइल आया, यहाँ न्यूक्लियोफाइल आएगा। एक बार इसको यहाँ लिख देते हैं R C H two O H two positive, यही चीज है ना, यही तो चीज है ना। अब देखो क्या होगा, अब यहाँ पर आएगा एक न्यूक्लियोफाइल, let us say B R negative आ गया। अब न्यूक्लियोफाइल की पहचान क्या होती है, न्यूक्लियोफाइल की पहचान होती है भी उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है, इलेक्ट्रॉन्स है उसके प्रति, है ना। तो यहाँ देखो जब ये यहाँ पर आया तो ये बी are negative क्या करेगा, इस कार्बन पे जाकर के अटैक करेगा। जब ये इस पे अटैक करेगा तो यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स लेकर चले जाएंगे, न्यूट्रल बन जाएंगे, वाटर की फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे, और इस सी एच टू के साथ अब कौन जुड़ जाएगा, बी आर जुड़ जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, R C H two B R मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, R C H two B R की फॉर्मेशन हो जाएगी और एज अ प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा, वाटर। तो यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, ये जो बी are negative है नीचे आप लिख भी सकते हो। अब ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, जो क्या कर रहा है, ये न्यूक्लियोफाइल जो है अब ये इस इलेक्ट्रोफाइल के साथ रिएक्शन शो करके हमें प्रोडक्ट की फॉर्मेशन करके दे रहा है। क्या कर रहा है? प्रोडक्ट की फॉर्मेशन करके दे रहा है। फटाफट से इसको लिख लीजिए, <coughs> फटाफट से इसको लिख लीजिए। अब यहाँ क्या कंक्लूजन है, क्या कंक्लूड करना है? पिछले वाले में भी तो कंक्लूजन थी, पिछले वाले केस में O H bond टूट रहा था। यहाँ अगर आप देखोगे, यहाँ ऑब्जर्व करोगे तो ये कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। देखो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, when it is acting as an electrophile then carbon oxygen bond is broken. बस अब आपने इस पूरी जो अभी मैंने आपको चीजें समझाई है इसमें से सिर्फ दो चीजें ही ध्यान रखनी है, बाकी भूल भी जाओगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पहली चीज जो आपने यहाँ से ध्यान रखनी है, जो आपको रिएक्शन सॉल्व करने में हेल्प करेगा, भी अगर तो वो न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा है तो O H bond को तोड़ दो, और अगर वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है तो कार्बन और ऑक्सीजन के बॉन्ड को तोड़ दो। ठीक है, इसको नोट कर लो फटाफट से, <clears throat> इसको नोट कर लो फटाफट से। अच्छा, अब इन पे सर्टेन बेस्ड रिएक्शंस होती हैं। देखो पहले जब वो जब हम कहते हैं न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा है और O H bond टूट रहा है तो कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज देखने को मिलती हैं? Chemical properties chemical properties when when oxygen hydrogen bond is broken, when oxygen hydrogen bond is broken, कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज है जब हम ये देखते हैं तो वो केमिकल प्रॉपर्टी है acidity of alcohol and phenol. Acidity of alcohol and phenol की जितनी भी रिएक्शंस आप पढ़ोगे उसके अंदर आपने सिंपल सी चीज करनी है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन का बॉन्ड तोड़ना है, that's it, shortcut. क्यों? क्योंकि वहां पे Alcohol किसकी तरह काम करेगा? न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। तो यहाँ पे क्या लिखोगे? Acidity of acidity of alcohol and phenol, acidity of alcohol and phenol. दूसरी कौन सी केमिकल प्रॉपर्टी है जिसके अंदर O H bond को आपने तोड़ना है, वो है एस्टेरिफिकेशन। वो क्या है? एस्टेरिफिकेशन है। कौन सी है? एस्टेरिफिकेशन है। समझ आई? मतलब अब आपको मैंने हिंट दे दिया है भी इन दोनों केमिकल प्रॉपर्टीज के केस में आपने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड को ब्रेक करना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा <coughs> Alcohol है वो किसकी तरह काम कर रहा है, यहाँ वो न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है, behaves as nucleophile, behaves as nucleophile. अच्छा, अब अगर मान लो हम कह देते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज कौन सी, with when carbon oxygen bond is broken, carbon oxygen bond is broken, वो कौन सी कौन सी है?
वो कौन सी कौन सी हैं? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली है ल्यूकास रिएजेंट की, ये इसके नाम से ही जानी जाती है रिएक्शन, ल्यूकास रिएजेंट। कौन सी है ये? ल्यूकास रिएजेंट है। कौन सी है? ल्यूकास रिएजेंट है, ठीक है जी। दूसरी चीज, दूसरी इसके अंदर हम कौन सी पढ़ते हैं? आपको याद है हमने हेलो एल्केन के अंदर फॉस्फोरस हेलाइड वाली पढ़ी थी, पी एक्स थ्री वाली पढ़ी थी। तो यहाँ पर भी वही है, जब आप पी एक्स थ्री के साथ रिएक्शन करवाते हो तब आप देखते हो भी वहां पर आप कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड को ब्रेक करोगे, वहां पर जो है वो न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है, ठीक है। इसके अलावा ना स्टूडेंट्स आप डिहाइड्रेशन या ऑक्सीडेशन केस में भी देख सकते हो। तो थर्ड आप यहाँ डिहाइड्रेशन लिख लीजिए, फोर्थ आप ऑक्सीडेशन लिख लीजिए। तो ये केमिकल प्रॉपर्टीज हैं जिनके अंदर आपको कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड देखने को मिलेगा, भी वहां ब्रेकेज हो रही है, जबकि ऊपर वाली दो प्रॉपर्टीज में आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड ब्रेक होते हुए दिखेगा। सभी को क्लियर हुआ? इतना सिंपल सी चीज है, इसको पहले नोट कर दो क्योंकि ये एक तरह का शॉर्ट ट्रिक है जो हमें पता होनी चाहिए। It is a very simple kind of thing जो हमें पता होना चाहिए। सभी इसको नोट कर लीजिए। <coughs> तो स्टूडेंट्स अब जो हमारे पास ये गिवन चीज़ें हैं, गिवन पॉइंट्स हैं, ये हम सभी जो हैं रिएक्शंस रह गई हैं, ठीक है, वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कवर अप करेंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के अंदर हमने जो कवर किया है, मैं एक बार आपको क्विक रिव्यू देती हूँ, फिर होमवर्क पे चलूंगी। आज के इस लेक्चर में सबसे पहले हमने प्रिपरेशन फिनिश करी है Alcohol की, जहां पर पहले मैंने आपको कार्बोनिल कंपाउंड का बताया फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड, इसका मैकेनिज्म एक्सप्लेन किया। उसके बाद मैंने आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का सारा एक्सप्लेन किया और फिर मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताई with regard to Grignard reagent, ठीक है। इसके बाद हमने हाइड्रेशन ऑफ एस्टर रिएक्शन करी, हाइड्रेशन ऑफ ईथर रिएक्शन करी, फिर एक एक्स्ट्रा रिएक्शन जैसे ईथर की करी थी वैसे ही करी है ना। फिर आई हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो कि हमने एनसीईआरटी से भी कवर करते हुए चले हैं, ऑर्डर्स बता दिए हैं, अच्छे से ध्यान रखना। Then chemical property के अंदर मैंने आपको मेजर बता दिया भी केमिकल प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है when alcohol is behaving as a nucleophile और एन इलेक्ट्रोफाइल। उनकी रिएक्शंस मैंने आपको बता दिए ये एक्सप्लेन करने के बाद। अब इनकी रिएक्शंस जो है एक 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 हमारी रिएक्शंस है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में फिनिश कर लेंगे विद our topic phenol, ठीक है। Phenol की मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑलमोस्ट दो ही है, तो उसमें बहुत ही सिंपल है, Phenol बहुत ईजी है इन कंपेरिजन टू Alcohol. देखो Alcohol भी ईजी है ऐसा नहीं है, लेकिन आपकी प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है ना। अब आपका होमवर्क क्या है, पहली चीज तो प्रैक्टिस शीट को सॉल्व करिएगा। अब मैं आपको फिर से बता रही हूँ, मैंने आज आ, मतलब बेसिकली मैं जो आपके डाउट्स हैं वो सभी उनका जवाब दूंगी, प्रैक्टिस शीट सभी जवाब दूंगी, ठीक है। एक मैंने ना देखा था बच्चे लिख रहे थे भी हेलो एल्केन्स में कन्वर्जन्स में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप टेंशन मत लो, जो हमारा लास्ट लेक्चर होगा alcohol phenol ether का ना, उसके अंदर हम हेलो एल्केन के कन्वर्जन वाले कुछ क्वेश्चंस ले लेंगे, तो आपका वो चीज क्लियर हो जाएगी। मैं अगर आपको कोई होमवर्क दे रही हूँ, कोई आपको मैं मतलब कोई क्वेश्चन सॉल्व करने को दे रही हूँ, आपसे नहीं हो पा रहा, आपने उसे कमेंट में लिखा, हम उसे डिस्कस करेंगे क्लास में, ऐसा नहीं है अभी हम नहीं करेंगे। फिलहाल के लिए जब मैं बहुत ज़्यादा रिएक्शंस आपको करवाती हूँ या मैकेनिज्म करवाती हूँ, मेरी कोशिश ये होती है कि जितना हम कर रहे हैं वो आप अच्छे से समझो। ये नहीं भी एक ही लेक्चर में बहुत कुछ करवा दिया, आपके दिमाग में हौच पौच क्रिएट हो जाए, आप जो पिछला याद किया वो भूल जाओ। आज मैंने आपको मैकेनिज्म्स के साथ रिएक्शन करवाई है, मेथड ऑफ preparation कंप्लीट करवाया है, तो मैं चाहती हूँ भी अब आपने बहुत ये तो करोगे ही करोगे, लेकिन एक सिक्स पॉइंट यहाँ ऐड करना भी you have to prepare a sheet, prepare a sheet, single sheet, एक शीट ले लेना खाली, ठीक है, देख के लिख लेना चाहे, for methods of for methods of preparation of alcohol, for methods of preparation of alcohol. अब ना मैं एक बहुत अच्छी चीज बताती हूँ, पता है जब ना हम स्टडी करते थे ना, मतलब चैप्टर पढ़ते थे, तो हम पता है क्या करते थे, याद करने का बहुत अच्छा तरीका है, बहुत अच्छा तरीका है। कैसे करते थे भी, यूजुअली जब हमने एक रिएक्शन पढ़ ली है ना, उस एक रिएक्शन को कितनी, मैं आपको बार बार क्यों बोलती हूँ भी, एक बार आप मेरा लेक्चर सुन रहे हो उसके बाद लिखो, फिर जब आप रात को सोने लगे हो तब लिखो, फिर जब नेक्स्ट लेक्चर सुनने आ रहे हो तब लिखो, क्योंकि ना इस चीज से क्या होता है, पहली बार आप देख के लिखते हो, दूसरी बार आप देख के लिखोगे, तीसरी बारी भी देख के लिखोगे, मैं कहती हूँ दस बार ही देख के लिखोगे, लेकिन जब ग्यारहवीं बार आप लिखने लगोगे ना, आपको खुद आएगी वो चीज, खुद आएगी वो चीज। और ऐसा नहीं है भी रट्टा लगा लगा के, आपको लिखते टाइम ना ये ध्यान रखना है, ओके मैं इस बॉन्ड को यहाँ से यहाँ लेके जा रहा हूँ, दूसरे बॉन्ड को मैं यहाँ से यहाँ लेके आ रहा हूँ, अच्छा अब ये इस पे ऐसे अटैक कर रहा है, क्यों कर रहा है, इस पे नेगेटिव चार्ज था, इस पे पॉजिटिव था, तो मतलब ऐसे बोल बोल के करना है। एक बार आपको लगेगा अरे ऐसे थोड़ी होता है मैम, करके देखो, ट्राई वंस। करने के बाद ना उसको एक ऐसी जगह पे प्लेस कर दो जहां तुम बार बार आते जाते हो। फॉर एग्जाम्पल आपका जो स्टडी रूम है, ठीक है, वहां पर आपने अपने उसके ऊपर इसे पेस्ट कर दिया, एक रिएक्शन लेके उसको पेस्ट कर दिया। या आप मान लो किचन में आप बहुत फूडी हो, है ना, आपको तो थोड़े थोड़े देर कुछ खा लेते हैं, आप किचन या आपका किचन पास है, या आपका मैं कहती हूँ आपका जो हॉल है जहाँ पे आप बैठते हो वो पास में है, या मम्मी के कमरे में आपको आप थोड़ी थोड़ी देर बाद जाते हो, वहां ब्रेक लेते हो, तो जो चीज आपके पास है या टीवी देखना पसंद है, वहां जाके उसे चिपका दो। मतलब जब भी तुम वहां से क्रॉस करोगे ना तो तुम उसको देखोगे, तुम कहोगे अच्छा ये रिएक्शन ऐसे थी, ये ऐसे कैसे हुई, वहां खड़े खड़े खुद से ही बात करो, ये कैसे हुई, यहाँ पर पहले इधर बॉन्ड ब्रेक हुआ, फिर यहाँ पर इधर बॉन्ड ब्रेक हुआ। बच्चे एक बारी करके देखोगे ना ये टेक्निक, तुम्हें ऑर्गेनिक टफ नहीं लगेगी, क्योंकि तुम उसको समझने की कोशिश कर रहे हो। मैं फिर से कह रही हूँ, रट्टा नहीं लगाना। अच्छा इस अगर एल्डिहाइड आ गया इसके साथ रिएक्ट करवाया ये बनेगा। नहीं, you don't have to do this, you have to remember भी कैसे बॉन्ड की ब्रेकेज होती थी, कौन आकर के अटैक करता था। अच्छा L I A L H four आएगा तो एच नेगेटिव मिलेगा। इस तरह से चीजों को समझ के करो। तो एक मेरा कॉन्सेप्ट ये है भी आज आप प्रिपेयर करोगे एक sheet methods of preparation of alcohol की, एक ही शीट, उस एक शीट को आप रखोगे, किस लिए रखोगे, अभी उसको एक बार रिवाइज किया, ठीक है, रात को एक बार पढ़ोगे पढ़ोगे और मेरी सजेशन मानो तो लिख भी लेना, कुछ नहीं होगा, ज्यादा से ज्यादा पंद्रह मिनट लगेंगे ना, तुम्हारा बेनिफिट होने वाला, लिख लेना। अगले दिन लेक्चर सुनने आओगे ना, उससे पहले मेथड ऑफ प्रिपरेशन रखना साइड पे, अरे हो गया आगे चलो नेक्स्ट करवाओ टॉपिक, है ना। तो जितना करवाती हूँ उस पर बहुत आपको होल्ड देना है, कम करवाती हूँ या ज्यादा करवाती हूँ या जितना करवाती हूँ आपको उसको तीन बारी जरूर लिखना है और मैकेनिज्म को लिखना है। ऐसा नहीं है सिर्फ रिएक्शन लिख रहे हो मैकेनिज्म नहीं लिख रहे हो, उसका फायदा नहीं है, फिर कोई फायदा नहीं है। मैकेनिज्म इसलिए करवाया जाता है क्योंकि आपको छोटी छोटी चीजें पता होनी चाहिए। देखो जिन रिएक्शन का मैं मैकेनिज्म नहीं करवा रही हूँ मतलब वो इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ उसकी रिएक्शन जाननी जरूरी थी। जिसका मैकेनिज्म करवा रही हूँ मतलब कुछ तो होगा ना जो आपको करवाया जा रहा है, कुछ तो पॉइंट होगा जो दिमाग में डालना है भी हाँ ये देखो ऐसा होता है तो करके रिएक्शन परफॉर्म हो रही है। तो लिखना जरूर, ये जरूर आज प्रिपेयर करना, ये काम प्लीज करके आना नेक्स्ट लेक्चर से पहले। अब एनसीईआरटी से इसको रीड कर लेना, हालांकि एनसीईआरटी के फिजिकल प्रॉपर्टीज में ले आई थी, but still I want you all भी जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन वाला टॉपिक है ना वो वहां से रीड कर लो। लिखोगे ना, प्रिपेयर करोगे ना शीट, तो एक बार वहां से रीड करोगे ना, उसके बाद तुम्हारा कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो जाएगा। आगे देखना, अब ना मैं एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स हैं अंदर, आपको इन टेक्स्ट क्वेश्चंस कह सकते हो, एग्जाम्पल कहते हो, eleven point two, eleven point three, eleven point four solve करना है। नेक्स्ट आपने बैक एक्सरसाइज एनसीईआरटी के questions eleven point four, five, six, eleven point fourteen, twenty, twenty one, twenty two solve करना है। और जितने भी क्वेश्चंस अभी तक हमने लेक्चर फोर तक करे हैं, चाहे वो प्रैक्टिस शीट के हैं, चाहे वो क्लास में दिए गए होमवर्क क्वेश्चंस हैं, या आपका कोई भी डाउट है वो सॉल्व करना है। जिसको कोई भी प्रॉब्लम आती है कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। नेक्स्ट लेक्चर और नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में हम सारे डाउट्स, सारे प्रैक्टिस शीट के जो डाउट वाले क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है जी। तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर Phenol को फिनिश करेंगे स्टूडेंट्स। तो लेक्चर को एंड करने से पहले लेक्चर को एंड करने से पहले आप सभी के लिए कुछ लाइंस हैं जिसका आप ध्यान देंगे, हमेशा ध्यान देंगे। ये जीवन भी खेल ही तो है, ये जीवन भी खेल ही तो है, क्यों हार माने, हम भी हटे ऐसे किसे जिद है ठाने, हम भी हटे ऐसे कैसे जिद है ठाने, जब तक ना जीतेंगे मैदान ना छोड़ेंगे, जब तक ना जीतेंगे मैदान ना छोड़ेंगे, हम तो भरम सब लोगों के अब तोड़ेंगे, हम तो भरम सब लोगों के अब है तोड़ेंगे। चल छोड़ दे रोना तू जरा मुस्कुरा दे, चल छोड़ दे रोना तू जरा मुस्कुरा दे, ना रुकना राहों में तू कदम बढ़ा दे, ना रुकना राहों में तू कदम बढ़ा दे।
मुश्किलों का है जो तूफान उसको हरा दे, मुश्किलों का जो है तूफान उसको हरा दे, चल छोड़ दे रोना तू जरा मुस्कुरा दे। सो स्टूडेंट्स, रोना नहीं है किसी भी सिचुएशन पे, किसी भी रिएक्शन पे, मुस्कुराते हुए कहना है तू तो एक रिएक्शन है, तेरे को तो मैं ऐसे समझ लूंगा, कुछ भी नहीं है। पॉजिटिव थिंकिंग और स्माइल, ये दो चीजें ऐसी हैं जो बड़ी से बड़ी सिचुएशन, बड़ी से बड़े टफ टॉपिक से, बड़े से बड़े हालातों से तुम्हें बाहर निकाल सकते हैं। सिर्फ अपने आप पे विश्वास, अपनी स्माइल और पॉजिटिव थिंकिंग, ये कायम रखो। संकल्प तो तुम रखोगे ही कायम क्योंकि तुमने मुझसे प्रॉमिस किया है, लेकिन इन तीनों चीजों को, स्माइल को कभी नहीं जाने देना अपने फेस से। देखना टफ से टफ सिचुएशन से ऐसे बाहर निकल जाओगे, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, तो be positive, keep smiling. Next lecture के अंदर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then keep smiling, keep learning. Thank you so much and have a good day.